नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं आपके साइंस, social science का चैप्टर रहेगा और यह आज की पहली क्लास होने वाली है। इसके पहले जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे social science का सिक्सटी क्वेश्चंस, क्योंकि पहले सिलेबस अलग था, अब आपके वन ट्वेंटी क्वेश्चंस आपके social science से पूछे जाएंगे जो आपके सिलेबस में है, और थर्टी क्वेश्चन जिनमें जनरल हिंदी, इंग्लिश, तार्किक, रीजनिंग एंड आपके दस नंबर पेडागॉजी आएगी। तो ये रहे आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग। और देखिए आज जो हम बात करेंगे भारतीय इतिहास की बात करेंगे। इतिहास का जो चैप्टर है वह तीन चैप्टरों में आपका क्लियर होता है। एक होता है प्राचीन भारत का इतिहास, मध्यकालीन भारत का इतिहास और आधुनिक भारत का इतिहास। तीन चैप्टरों में हम इतिहास history का चैप्टर कंप्लीट करेंगे आपके पूरे according syllabus, according to questions के जो लेवल आने हैं उसी प्रकार के हम यहाँ पे करने वाले हैं। तो सभी लोग ध्यानपूर्वक अटेंड कीजिएगा। ये पहला पार्ट रहने वाला है और इस पार्ट में दोस्तों हम 25 प्रश्न करेंगे, साथ ही साथ दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे। 25 प्रश्न यहाँ पे करने वाले हैं जो कि विथ डिटेल पर क्वेश्चंस करने जा रहे हैं। तो सभी लोग तैयार हो जाइए, जिसमें से पहला प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर ऑलरेडी आ चुका है। प्रश्न पूछा जा रहा है कि सिद्ध मातृका लिपि प्राचीन भारत में संस्कृत के कई रूपों में से एक थी। इस लिपि ने संस्कृत के कई शब्दों का प्रचलन चीन और जापान में कराया। इसका किस विकास जो है किसके काल में हुआ था? यानी सिद्ध मातृका लिपि जो है प्राचीन भारत में संस्कृत के कई रूपों में एक थी। इसका जो विकास है किसके काल में हुआ? कनिष्क के, हर्ष के, मिनांडर के या चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के काल पर हुआ था? सभी लोग बताइएगा अगर आपसे बन रहा है तो। यह दोस्तों आपके हर्ष के शासनकाल में हुआ था। जी हाँ, सिद्ध मातृका लिपि प्राचीन भारत में संस्कृत के कई रूपों में से एक मानी जाती थी। इस लिपि ने संस्कृत के कई शब्दों का प्रचलन चीन और जापान में भी कराया है। इसका विकास जो किस काल में हुआ था? हर्ष के काल में हुआ था और इसे हर्ष लिपि भी कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, जो आपका यह है सिद्धि मातृका लिपि है इसे हर्ष लिपि के नाम से भी जाना जाता है। ये भी आप लोगों को नोट कर लेना है। इसके बाद आपका दूसरा प्रश्न, निम्नलिखित वैदिक ग्रंथों में से किसमें जो है पहली बार पुनर्जन्म के सिद्धांत का एक व्यवस्थित व्याख्यान दिया है? छांदोग्योपनिषद में, मुंडक उपनिषद में, शतपथ ब्राह्मण में या बृहदारण्यक उपनिषद की बात करेंगे। तो वैदिक ग्रंथों में किसमें जो है पहली बार जो है पुनर्जन्म के सिद्धांत का एक व्यवस्थित व्याख्यान दिया गया है? तो वह कहलाता है छांदो छंदोग्य उपनिषद की बात करेंगे। ठीक है, छंदोग्य उपनिषद की बात करेंगे, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद आपका अगला प्रश्न है जो ऑलरेडी स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि प्राचीन काल में किन आधुनिक क्षेत्रों को संयुक्त रूप से स्वर्ण प्रायद्वीप कहा जाता था? Kashmir, Hindukush, Afghanistan, Malaysia, Thailand, Singapore, Burma, Australia, New Zealand, Iraq, Iran और फारस की खाड़ी। तो प्राचीन काल में किन आधुनिक क्षेत्रों को संयुक्त रूप से स्वर्ण प्रायद्वीप कहा जाता था? तो वह हमारी कहलाती है कश्मीर, हिंदुकुश और अफगानिस्तान। पहला option is the right answer, correct answer हो जाएगा। इसके बाद आपका फोर्थ नंबर क्वेश्चन है जो ऑलरेडी आपके स्क्रीन पर आ चुका है और प्रश्न पूछा जा रहा है कि पुष्यमित्र शुंग का उत्तराधिकारी कौन था? अग्निमित्र था, सुज्येष्ठ था, वज्रमित्र था या देवभूत की बात कर रहे हैं। तो पुष्यमित्र शुंग का उत्तराधिकारी कौन था, सभी लोग बताइए। तो हम बात करेंगे अग्निमित्र, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, हम किसकी बात करें, अग्निमित्र की, अग्निमित्र की बात कर रहे हैं। देखिए पुष्यमित्र शुंग के जो है 33 वर्ष शासन के बाद अग्निमित्र शासक बना। किसके? इसके पहले कौन? अग्निमित्र के शासक पहले कौन था? पुष्यमित्र शुंग। 33 वर्ष शासन किया पुष्यमित्र शुंग ने। इसके बाद अग्निमित्र शासक बना, जिसके, जिसने अग्निमित्र शासक ने यवनों को पराजित किया था। प्रश्न आ गया कि यवनों को किसने पराजित किया? तो अग्निमित्र शासक ने यवनों को पराजित किया था। इसके बाद अगला प्रश्न है कि राजवली पताका किसने लिखी? कल्हण ने, पंडित जोनारजा ने, पंडित श्रीवर ने, पंडित प्रजा भट्ट ने लिखी। तो राजवली पताका किसने लिखी थी? तो पंडित प्रजा भट्ट की बात करेंगे, डी ऑप्शन की बात करेंगे। इसके बाद आपका छठा प्रश्न है कि अंग महाजनपद को मगध में किसने मिलाया? अशोक ने, बिंदुसार ने, बिंबिसार ने या अजातशत्रु ने मिलाया? सभी कमेंट कीजिएगा मेरे प्यारे प्यारे भाइयों की प्यारी प्यारी बहनें, गृहिणी जिनका सपना है टीटी एग्जाम को फतेह करना। जायसवाल सर आप सभी का अभिनंदन स्वागत करते हैं। अंग महाजनपद को मगध में किसने मिलाया? तो हम बात करेंगे बिंबिसार। अंग महाजनपद को मगध में किसने मिलाया था? बिंबिसार ने मिलाया था। बिंबिसार ने अंग महाजनपद को जीता और वहाँ की राजकुमारी से शादी की थी। तो महाजनपद किसने जीता? बिंबिसार ने जीता था। और महाजनपद की राजकुमारी से किसने शादी की? बिंबिसार ने महाजनपद को जीता और वहाँ की राजकुमारी से विवाह, विवाह किया, शादी किया।
इसके बाद अगला प्रश्न है जो ऑलरेडी आपके स्क्रीन पर है, और आइए देख लेते हैं क्या प्रश्न हमारा पूछा जा रहा है। सातवां प्रश्न है, प्रश्न है कि निम्न में से किस राजा का उल्लेख अशोक के अभिलेख में है? Antiochus first, Seleucus second, Antiochus second, Seleucus fourth. तो किस राजा का उल्लेख अशोक के अभिलेख में है? सभी लोग बताइएगा। हम किसकी बात करेंगे? एंटियोकस सेकंड की बात करेंगे। जी हाँ, एंटियोकस सेकंड राजा का उल्लेख अशोक के अभिलेख में है। इसके बाद अगला प्रश्न है, रुमिंडी स्तंभ शिलालेख कहाँ पर है? जूनागढ़ गुजरात, रांची झारखंड, भाब्रू राजस्थान, लुम्बिनी नेपाल। तो रुम्मिणी स्तंभ शिलालेख कहाँ पर स्थित है? तो हम बात करेंगे लुम्बिनी नेपाल पर स्थित है। रुम्मिणी स्तंभ शिलालेख आपके लुम्बिनी नेपाल पर स्थित है। अशोक ने अपने शासन में बारहवें वर्ष में लुम्बिनी की यात्रा की और वहां पर कर मुक्ति की घोषणा की थी। तो अशोक सम्राट, अशोक की बात करेंगे, अशोक ने अपने शासन में बारहवें वर्ष जब उसने शासन किया तो ग्यारह वर्ष शासन करने के बाद बारहवें वर्ष जब शासन कर रहा था तब उसने लुम्बिनी की यात्रा की थी और लुम्बिनी की यात्रा करने के बाद जो कि नेपाल पर स्थित है वहाँ पर कर मुक्ति की घोषणा की थी। इसके बाद अगला प्रश्न है, कौन से ग्रंथ कालिदास के ग्रंथ हैं? ऋतुसंहार, मेघदूतम, मलविकाग्निमित्रम, कुमार संभवम, अभिज्ञान शकुंतलम। तो आप सभी लोग जानते हैं ये पांचों आपके जो ग्रंथ हैं ये कालिदास के द्वारा लिखे गए हैं, कालिदास के ग्रंथ हैं। तो उपरोक्त सभी ऑप्शन जो दिया गया है डी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। कालिदास प्राचीन भारत के संस्कृत के सुविख्यात एक नाटककार थे। उनकी प्रमुख कृतियां रघुवंशम, मलविकाग्निमित्रम, कुमार संभवम, अभिज्ञान शकुंतलम ये सारी हैं। तो कालिदास जो है प्राचीन भारत के संस्कृत के सुविख्यात एक नाटककार थे। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से ऋग्वेद की शाखा है? शौनक, अश्वलायन, शंखायन, शाकल। सभी बताइए। ऋग्वेद की शाखा यहाँ पे पूछी जा रही है तो शाकल जो होती है वह आपकी ऋग्वेद की शाखा कहलाती है।
और शाकल ऋग्वेद की पहली पुस्तक है, इसकी दो शाखाएं हैं। ऋग्वेद जो है विश्व की पहली पुस्तक है। प्रश्न आ गया कि विश्व की पहली पुस्तक कौन है, तो वह ऋग्वेद है। और ऋग्वेद की दो शाखाएं होती हैं, एक शाकल और एक वास्कल। शाकल और वास्कल। तो ऋग्वेद की शाखा यहाँ पे शाकल है, अगर वास्कल भी आता है तो फिर आपका वास्कल वाला भी ऑप्शन सही है, शाकल और वास्कल। आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की। ऋग्वैदिक काल में राजा का दूसरा नाम क्या था? गोमत, गोपति, गोप, गोमित्र। तो ऋग्वैदिक काल में राजा का जो दूसरा नाम था वह गोपति था। क्या था? गोपति। ऋग्वैदिक काल में राजा को गोपति कहा जाता था। क्या कहा था, क्या कहा जाता था राजा को? गोपति के नाम से बुलाया जाता, राजा न कह के गोपति कहा जाता था। तमिल साहित्य के संगम काल के समय कौन से राज्य थे? चोल राज्य, चेर राज्य, पांड राज्य या उपरोक्त सभी राज्य थे। यहाँ पे तमिल साहित्य के संगम काल के समय की बात कर रहे हैं। तो तमिल साहित्य के संगम काल के समय जो राज्य थे, चोल राज्य भी था, चेर भी था और पांड राज्य भी था। ये तीनों राज्य उपलब्ध थे। तो उपरोक्त सभी ऑप्शन जो डी ऑप्शन दिया गया है वह हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, संगमकालीन वंश चोल, चेर और पांडा ये तीनों थे। अगला प्रश्न है, अशोक ने किस अभिलेख में खुद को पियादस्सी लाजा मगधे कहा? जूनागढ़, कंधार, दीपवंश या भाब्रू? सभी बताइएगा। अशोक ने किस अभिलेख में खुद को पियादस्सी लाजा मगधे कहा था? वह ग्रंथ आपको बताना है, सॉरी अभिलेख, अभिलेख पूछा जा रहा है। ठीक है, तो अब इस अशोक ने जिस अभिलेख में खुद को पियादस्सी लाजा मगधे कहा था वह आपका भाब्रू, भाब्रू अभिलेख की बात करेंगे। अशोक ने भाब्रू शिलालेख में खुद को पियादस्सी लाजा मगधे कहा था। इसके बाद अगला प्रश्न है, अशोक के राज में पौर कौन था? पौर शहर का गवर्नर था, मुख्य न्यायाधीश था, मंत्री था या दंडपाल था? अशोक के राज में पौर कौन था? तो अशोक के राज में पौर आपके एक शहर का गवर्नर था। क्या था? शहर का गवर्नर कहा जाता था। पौर जो है शहर के गवर्नर को कहा जाता था।
अगला, बिंदुसार के राज में सीरिया का राजदूत कौन था? डाइमाइकस, डेमेट्रोटस, डेमोट्रस, मेगस्थनीज या वेनसांग। तो बिंदुसार के राज में सीरिया का राजदूत कौन था? वह था आपका डाइमाइकस। बिंदुसार के राज में सीरिया का राजदूत आपका डाइमाइकस था। सीरिया के राजा एंटियोकस प्रथम ने डाइमाइकस नामक राजदूत को बिंदुसार के दरबार में भेजा था। किसने? सीरिया के राजा एंटियोकस प्रथम ने बिंदुसार के दरबार में अपने राजदूत डाइमाइकस को भेजा था। अगला प्रश्न है, उत्तरी पांचाल की राजधानी कहाँ थी? अहिछत्र, वज्जी, कंपिल या मथुरा? सभी बताइएगा मेरे प्यारे मित्र, शिक्षक बंधु, भाई बहन, गृहिणी, जिनका सपना है टीटी एग्जाम को फतेह करना। तो उत्तरी पांचाल की राजधानी कहाँ थी दोस्तों? वह थी आपकी अहिछत्र में। कहाँ पर उपस्थित थी? अहिछत्र में। उत्तरी पांचाल की राजधानी अहिछत्र थी और दक्षिणी पांचाल की राजधानी कंपिल्य थी। अगर उत्तरी पांचाल की राजधानी पूछा जाए तो अहिछत्र और दक्षिणी पांचाल की राजधानी पूछा जाए तो काम्पिल्य। ठीक है, दोनों याद रखिएगा, उत्तरी और दक्षिणी। अगला प्रश्न है, किस गुप्त राजा को लिच्छवी दहित्र कहा जाता था? किस गुप्त राजा को लिच्छवी दहित्र कहा जाता था? श्री गुप्त को, चंद्रगुप्त फर्स्ट, चंद्रगुप्त सेकंड या समुद्रगुप्त को कहा जाता था। तो किस गुप्त राजा को आपके लिच्छवी दहित्र कहा जाता था? सभी लोग बताइए। तो हम बात करेंगे समुद्रगुप्त गुप्त को जो है लिच्छवी दहित्र कहा जाता था। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। समुद्रगुप्त जो था चंद्रगुप्त प्रथम का बेटा था। वह चंद्रगुप्त की पत्नी लिच्छवी राजकुमारी का पुत्र था। इसी कारण समुद्रगुप्त गुप्त को लिच्छवी दहित्र कहा जाता था, अर्थात लिच्छवियों की पुत्री का पुत्र। तो दहित्र मतलब क्या होता है? पुत्रियों के पुत्र को दहित्र कहा जाता था। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर है, कौन से राज्य गौतम बुद्ध के जीवन से संबंधित थे? अवंती, गंधार, कौशल, मगध। कौशल और मगध थे।
ठीक है, यहाँ पे राइट ऑप्शन क्या होगा? कौशल और मगध की बात करेंगे, तीसरा और चौथा वाला होगा, थर्ड जो दिया गया है कौशल और मगध। तो तीसरे और चौथे ऑप्शन की बात करेंगे क्योंकि अवंती और गंधार जो राजा थे गौतम बुद्ध के जीवन से प्रत्यक्ष से संबंधित नहीं थे। कौशल के राजा प्रसेनजीत गौतम बुद्ध के शिष्य थे और मगध के राज्य जो है गौतम बुद्ध की शिक्षाओं से प्रत्यक्ष संबंधित थे। इसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी संस्कृति धूसर मिट्टी के बर्तनों के लिए जानी जाती है? मालवा संस्कृति, पूर्वी नवपाषाण संस्कृति, बुर्ज होम संस्कृति या जोरवे संस्कृति की बात कर रहे हैं। इनमें से जो संस्कृति धूसर मिट्टी के बर्तनों के लिए जानी जाती है वह संसद की आप वह संस्कृति आपके बुर्ज होम संस्कृति की बात करेंगे। ऑप्शन नंबर सी की बात करेंगे। देखिए बुर्ज होम जो संस्कृति है ग्रे मिट्टी के बर्तनों के लिए जानी जाती है। मालवा जो संस्कृति है वह आपके काले पर लाल मिट्टी के बर्तन के नाम से जानी जाती है। पूर्वी नवपाषाण जो संस्कृति है वह भूरा लाल मिट्टी के बर्तनों के रूप में जानी जाती है। आपके जोरवे संस्कृति जो है यह लाल मिट्टी के बर्तन के रूप में जानी जाती है। और दक्षिणी नवपाषाण जो संस्कृति है वह जले भूरे मिट्टी के बर्तन के रूप में। तो ये आपके बुर्ज होम संस्कृति, मालवा संस्कृति, पूर्वी नवपाषाण संस्कृति, जोरवे संस्कृति, दक्षिणी नवपाषाण संस्कृति, ये आपकी पांचों संस्कृतियां दी गई हैं जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं पांचों। ठीक है, तो बुर्ज होम संस्कृति ग्रे मिट्टी के बर्तनों के लिए जानी जाती है या धूसर मिट्टी, ग्रे को ही धूसर मिट्टी कहा जाता है। ठीक है, चलिए बात कर लेते हैं आपके अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न ऑलरेडी आपकी स्क्रीन पर है। सिंधु घाटी सभ्यता में मोहनजोदड़ो से बहुत सारे मनके की खोज की गई थी। इनमें से अधिकतर मनके किसके बने होते थे? टेरकोटा, सूर्यकांत मणि, लपीस या स्टीटाइट के। सिंधु घाटी सभ्यता में मोहनजोदड़ो से बहुत सारे मनके की खोज की गई थी और इनमें से जो अधिकतर मनके होते थे वह स्टीटाइट के होते थे। किसके होते थे? स्टीटाइट। जी हाँ, सुंदर मनके जो है मोहनजोदड़ो की महत्वपूर्ण खोजों में से एक हैं और अधिकांश मनके जले हुए स्टीटाइट से बने होते थे। मोतियों को बनाने में अन्य सामग्रियां जैसे एगेट, कॉरेलियन, लैपिस लालजी, ग्रासुलर गर्नेट, सर्पेंटाइन और <coughs> अमेजोनाइट शामिल हुआ करता था। तो वह हम बात करेंगे स्टीटाइट की बात कर रहे हैं।
इसके बाद अगला प्रश्न है, मैसीडोनिया वापस लौटते समय सिकंदर की सैन्य मुठभेड़ किसके साथ हुई थी? पोरस, मलोई, संगीतज्ञ या अम्बे? मैसीडोनिया वापस लौटते समय सिकंदर की सैन्य मुठभेड़ किसके साथ हुई थी? सभी लोग बताइएगा और फीडबैक कीजिएगा। तो हम बात कर रहे हैं दोस्तों मलोई, बी ऑप्शन की बात कर रहे हैं। जी हाँ, सिकंदर 326 ईसा पूर्व में आक्रमण करने के बाद केवल 19 महीने तक भारत में रहा। जब वह मैसीडोनिया लौट रहा था तो उसका गण संघों जैसे मलोई यानी मालव के साथ सैन्य मुठभेड़ हुआ था। तो मालव के साथ हुआ था, उसी को ही मलोई कहा जाता है। तो आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है, मलोई मतलब मालव की बात कर रहे हैं। सप्तांग सिद्धांत जो प्राचीन राजनीतिक संरचना के सात अंगों से संबंधित है, यह किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? मनु के द्वारा, कौटिल्य के द्वारा, पाणिनि के द्वारा या भास्कर के द्वारा जो है प्रतिपादित किया गया था। तो सप्तांग सिद्धांत जो प्राचीन राजनीतिक संरचना के सात अंगों से संबंधित है, यह किसके द्वारा जो है प्रतिपादित किया गया था? मनु, कौटिल्य, पाणिनि, भास्कर, सभी बताइएगा। तो सप्तांग सिद्धांत की बात की जाती है तो नाम आता है कौटिल्य। किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? कौटिल्य के द्वारा जो है यह प्रतिपादित किया गया था। राज का सप्तांग सिद्धांत कौटिल्य ने अर्थशास्त्र में अर्थशास्त्र में दिया है। सात अंग, राजा, आमात, नौकरशाह, जनपद, क्षेत्र, दुर्गा, किला, कोशा, खजाना, डंडा यानी जबरदस्ती अधिकार, मित्रा यानी सहयोगी। तो डंडा किसे बोला जाता था? जो जबरदस्ती अधिकार हुआ करता था उसे डंडा बोला जाता था। ये सप्तांग सिद्धांत कौटिल्य ने अर्थशास्त्र में दिया है। अगला प्रश्न है, मौर्य राजा बिंदुसार की मृत्यु जो है किस वर्ष में हुई थी? दो सौ पैंसठ ईसा पूर्व, दो सौ सत्तर ईसा पूर्व, दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व, दो सौ छिहत्तर ईसा पूर्व। मौर्य राजा बिंदुसार की मृत्यु जब हुई थी दोस्तों, आपके दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व में हुई थी। बिंदुसार जिसे अमित्रा घाट या अमित्रोचेट्स के नाम से भी जाना जाता था, चंद्रगुप्त मौर्य का यह पुत्र था। उन्होंने दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व से दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व तक मौर्य साम्राज्य पर शासन किया। माना जाता है कि उसने भारतीय उपमहाद्वीप के 16 राज्यों पर विजय प्राप्त की थी और दो सौ तिहत्तर ईसा पूर्व में उनकी मृत्यु हो गई और उनके पुत्र अशोक ने उनका उत्तराधिकारी बनाया गया था।
इसके बाद अगला प्रश्न है, अशोक के निम्नलिखित प्रमुख शिला लेखों में से कौन जो है खरोष्टी लिपि में है? मनसेहरा और शहबाजगढ़ी, सांची, सारनाथ या बैरूत। तो प्रमुख शिला लेखों में से खरोष्टी लिपि में है कौन सी है? तो वह हमारी कहलाती है मनसेहरा और शहबाजगढ़ी। अशोक के जो है मनसेहरा और शहबाजगढ़ी शिलालेखों में से खरोष्टी लिपि में है। और मनसेहरा और शहबाजगढ़ी जो है यह पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा में स्थित है। कहाँ पर स्थित है यह? पाकिस्तान के इलाके में है। और पाकिस्तान का जो क्षेत्र है आपका खैबर पख्तूनख्वा, वहाँ पर ये दोनों स्थित हैं। इसके बाद अगला प्रश्न दिया गया है, आपके स्क्रीन पर दिया गया है, गलत कथन का चयन करना है। कथन आते हैं ऑलरेडी आपको पता है। राजकों को अशोक ने न्यायिक अधिकार के रूप में नियुक्त किया था। शुंग वंश ने राजा बनने के बाद भी सेनापति की उपाधि बरकरार रखी। कलिंग नगर एक प्राचीन शहर था जो चक्रवात द्वारा नष्ट किया गया था। या अशोक ने कंधार अभिलेख में बौद्ध धर्म में आस्था व्यक्त की है। ये चार ऑप्शन दिए गए। तो देखिए, राजकों को अशोक ने न्यायिक अधिकार के रूप में नियुक्त किया, बिल्कुल सही बात है। शुंग वंश ने राजा बनने के बाद भी सेनापति की उपाधि बरकरार रखी थी, ये भी सही है। कलिंग नगर एक प्राचीन शहर था जो चक्रवात द्वारा नष्ट किया गया था, ये भी सही है। लेकिन अशोक ने कंधार अभिलेख में बौद्ध धर्म में आस्था व्यक्त की है, ये कथन गलत है, क्योंकि भाब्रू शिलालेख एक ऐसे शिला रूप में जाना जाता था जिसमें अशोक ने बौद्ध पंथ में विश्वास व्यक्त किया था। तो यहाँ पे भाब्रू शिलालेख एक ऐसे शिलालेख के रूप में जाना जाता है जिसमें अशोक ने बौद्ध पंथ में विश्वास विश्वास व्यक्त किया था, ना कि अशोक ने कंधार अभिलेख में बौद्ध धर्म में आस्था व्यक्त की थी। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन यहाँ पे हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा। करते हैं आज की क्लास का पहला प्रश्न है, सिमुक एक भारतीय राजा और निम्नलिखित में से किस राजवंश के संस्थापक थे? देखिए, इतिहास में प्राचीन इसके बाद मध्यकालीन, इसके बाद आधुनिक। तीन टाइप, तीन आपके स्टेप में है, स्ट्रक्चर में है, तीनों स्ट्रक्चर को कंप्लीट करेंगे। तो सिमुक एक भारतीय राजा निम्नलिखित में से किस राजवंश के संस्थापक थे? सातवाहन, कदम्ब, गंगा या काकतीय। तो सिमुक एक भारतीय राजा थे जिस राजवंश के संस्थापक थे वह था सातवाहन। जी हाँ, सिमुक जो है सात से सिमुक, सात से सातवाहन, सात सरौता वाला फैक्टर यहाँ पे कार्य कर रहा है, ध्यान दीजिएगा। दोस्तों सिमुक सातवाहन राजवंश के संस्थापक थे और माना जाता है कि उन्होंने शुंग शक्ति को नष्ट कर दिया था। उसने रथिकों और भोजकों की सहायता से ऐसा किया था। उसने लगभग तेईस वर्षों तक शासन किया। सिमुक जो है लगभग तेईस वर्षों तक शासन किया। इसके बाद उसके भाई कान्हा ने उसका सिर काट दिया था और उसके उत्तराधिकारी बन गए थे। इसके बाद अगला प्रश्न है, गौतमी पुत्र शातकर्णी की उपलब्धियों का वर्णन और उनकी मृत्यु के बाद उनकी प्रशंसा निम्नलिखित में से किस शिलालेख में की गई है? जूनागढ़ शिलालेख, नानेघाट शिलालेख, नासिक शिलालेख या इनमें से कोई भी नहीं। डी ऑप्शंस यानी चार ऑप्शंस हमारी स्क्रीन पर दिए गए हैं, तो जो ऑप्शंस हमारा सही होगा वो आपको बताना है। तो गौतमी पुत्र शातकर्णी की उपलब्धियों का वर्णन और उनकी मृत्यु के बाद उनकी प्रशंसा निम्नलिखित में से किस शिलालेख में की गई है? वह नासिक शिलालेख। किसकी बात करेंगे? नासिक शिलालेख की बात करेंगे। सातवाहन राजा गौतमीपुत्र शातकर्णी की उपलब्धियों का वर्णन और उनकी मृत्यु के बाद उनके पुत्र पुलमयी द्वितीय के शासनकाल के दौरान उनकी मां गौतमी बालश्री के नासिक शिलालेख में किया गया था और शिलालेख जो है यह प्राकृत में भी लिखा गया है। इसके बाद आपका अगला प्रश्न है, <clears throat> कालिदास के निम्नलिखित में से कौन सी कृतियां हैं? देखिए हम दोनों चीज करेंगे, mptet varg 2 के लिए भारतीय इतिहास भी करेंगे और मध्य प्रदेश का इतिहास भी करेंगे। तो भारतीय और मध्य प्रदेश दोनों लेके चलेंगे ताकि पूरा कंक्लूजन आपका हो सके, क्योंकि आप लोग तैयारी 120 क्वेश्चंस कर लिए कर रहे हैं और सेवन पी एम में आपकी जो क्लास होगी पहले पार्ट की क्लास हो रही थर्टी क्वेश्चंस की, तो सेवन पी एम में बाल विकास पेडागॉजी क्लास होगी, तो ध्यानपूर्वक अटेंड कीजिएगा। कालिदास के निम्नलिखित में से कौन सी कृतियां हैं? मेघदूत, अभिज्ञान शकुंतलम, मृच्छकटिकम। नीचे ऑप्शंस दिए गए, केवल एक, एक और दो, केवल दो और तीन या एक दो तीन।
तो कालिदास की कृतियां पूछी जा रही हैं। कालिदास की कृतियां मेघदूतम और अभिज्ञान शकुंतलम, ये दोनों हैं। तो फर्स्ट और सेकंड किस में दिया गया देखिएगा, बी ऑप्शन में दिया गया है, तो बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, कालिदास को संस्कृत भाषा का सबसे महान कवि और <coughs> नाटककार माना जाता है। <coughs> कालिदास भी चंद्रगुप्त द्वितीय के नवरत्नों में से एक थे। कालिदास की कुछ उल्लेखनीय कृतियां अभिज्ञान शकुंतलम, मेघदूतम, कुमार संभवम, रघुवंशम। जब मृच्छकटिकम जो है यह रचना शूद्रक ने की थी। अगर आता है तो मृच्छकटिकम किसकी रचना है? शूद्रक की रचना है, नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, मुद्रा राक्षस और देवी चंद्रगुप्तम के लेखक कौन है? शूद्रक, भास, विशाखदत्त या दंडी। तो मुद्रा राक्षस और देवी चंद्रगुप्तम के लेखक जो कहला जाते हैं वह विशाखदत्त कहला जाते हैं। सी ऑप्शन आपको यहाँ पे सही कर लेना है। देखिए, मुद्रा राक्षस और देवी चंद्रगुप्त के लेखक विशाखदत्त हैं और विशाखदत्त एक भारतीय संस्कृत कवि, एक नाटककार थे। शूद्रक जो है मृच्छकटिका नाटक के लेखक हैं। तो I hope सभी लोग समझ गए होंगे। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। निम्नलिखित में से किस स्थान पर गोवर्धन पर्वत को सहजता से उठाने वाली कृष्ण की विशाल आकृति पाई जाती? मथुरा में, वृंदावन में, वाराणसी में, देवगढ़ में। तो गोवर्धन पर्वत सभी लोग जानते हैं, सहजता से उठाने वाले श्री कृष्ण थे। ठीक है, अपने एक उंगली पर पूरे गोवर्धन पर्वत को उठा लिया था। ठीक है, तो कृष्ण की विशाल जो आकृति पाई जाती है, हम बात करेंगे वाराणसी। जी हाँ दोस्तों, गोवर्धन पर्वत को सहजता से उठाने वाले श्री कृष्ण की विशाल आकृति गुप्त काल से संबंधित सबसे बड़ी ज्ञात मुक्त एक खड़ी पत्थर की छवि है और यह वाराणसी में स्थित है। इसके साथ अगला प्रश्न है कि गौतमी पुत्र शातकर्णी ने किस शक राजा को हराया था? मोगा, रुद्रदामन फर्स्ट, मिनांडर या नहपाना। तो गौतमी पुत्र शातकर्णी ने किस राजा शक को जो हराया था वह है नहपाना। जी हाँ दोस्तों, प्रसिद्ध सातवाहन शासक गौतमी पुत्र शातकर्णी ने शक राजा नहपान को हराया और सातवाहनों के पूर्व प्रभुत्व के एक बड़े हिस्से को फिर से जीतकर अपने वंश की प्रतिष्ठा को बहाल किया। अगला प्रश्न है, रबातक शिलालेख निम्नलिखित में से किस शासक का प्रमाण प्रदान करता है? कनिष्क शासक का, कडफिसेस प्रथम का, वासुदेव द्वितीय का, बिम कडफिसेस का।
रबातक शिलालेख निम्नलिखित में से किस शासक का प्रमाण प्रदान करता है? हम बात करेंगे कनिष्क की। कनिष्क कुषाण साम्राज्य का तीसरा शासक था। वह कुषाण साम्राज्य के संस्थापक कडफिस प्रथम के पोते थे। बैक्ट्रियन भाषा में एक चट्टान पर लिखा गया प्रसिद्ध रप्तक शिलालेख और ग्रीक लिपि कनिष्क पर बहुमूल्य जानकारी प्रस्तुत करता है। तो कनिष्क जो है कुषाण साम्राज्य का तीसरा शासक था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन विदेशी यात्री चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल के दौरान भारत आया था? ह्वेनसांग, फाहियान, मेगस्थनीज, इब्न बतूता। तो वह विदेश यात्री जो चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल के दौरान भारत आया था वह आपका फाहियान। जी हाँ दोस्तों, प्रथम चीनी बौद्ध यात्री और भिक्षु फाह्यान गुप्त सम्राट चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के शासनकाल के दौरान भारत आए थे और सीयू की पुस्तक लिखी। तो सीयू की पुस्तक किसने लिखी? आपके फाहियान ने लिखी और उस समय की राजनीतिक और सामाजिक स्थिति का विस्तार से वर्णन भी करती है। वेनसांग जो है हर्षवर्धन के शासन में भारत आए थे। अगर वेनसांग पूछा जाता है तो ये हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आए थे। वेनसोंग की बात करेंगे। <clears throat> अगला प्रश्न देख लेते हैं। माना जाता है कि निम्नलिखित में से किस वाकाटक शासक ने बनवासी के कंदबों को हराया था? सर्वसेन, बिंदसेन, हैरिसेन या हैरिसेन सेकंड। सभी कमेंट कीजिएगा मेरे प्यारे प्यारे मित्र, मेरे भाई बहन गृहिणी जिनका सपना है टीटी एग्जाम को फतेह करना, 120 में से 100 प्लस का स्कोर प्राप्त करना, सभी यहाँ पे कमेंट कीजिएगा। तो किस वाकाटक शासक ने बनवासी के कंदबों को हराया था? और वह आपका बिंदसेन ने हराया था। जी हाँ दोस्तों, वाकाटक शासक बिंदशक्ति सेकंड बिंदसेन ने 355 से <coughs> 400 ईस्वी तक शासन किया और माना जाता है कि बिंदसेन ने बनवासी के कंदमों को हराया था और बनवासी के कंदबों ने कुंतला उत्तर कर्नाटक पर शासन किया था। उत्तर कर्नाटक में एक जगह है कुंतला, वहाँ पे शासन किया था।
निम्नलिखित में से किसने वास्तव में पुष्यभूति वंश की नींव रखी? प्रभाकर वर्धन, हर्षवर्धन, राज्यवर्धन या ग्रहवर्मन की बात करेंगे। तो किसने वास्तव में जो है पुष्यभूत वंश की नींव रखी थी? और वह कहलाते हैं आपके प्रभाकर वर्धन। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है आपके स्क्रीन पर है, दस कुमार चरितम के लेखक कौन थे और वे किसके दरबार में रहते थे? Dandi Nandivarman second, Bharvi Nandivarman second, Appar Nandivarman प्रथम, भारवी नरसिंह वर्मन प्रथम। तो दस कुमार चरितम के लेखक कौन थे और वे किसके दरबार में रहते थे? तो वह आपके दंडी नंदीवर्मन सेकंड। पहला ऑप्शन सही हो जाए। इसके बाद आपका अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय ऋषि सह गुरु थे जिन्होंने आठवीं शताब्दी में भूटान और तिब्बत में तांत्रिक बौद्ध धर्म का संचार किया था? आसंग, नागार्जुन, पद्मसंभव या महावीर। तो भारतीय, एक भारतीय ऋषि जो सह गुरु भी थे जिन्होंने आठवीं शताब्दी में भूटान और तिब्बत में तांत्रिक बौद्ध धर्म का संचार भी किया था, तो वो आपके कौन से हैं? वह हैं आपके पद्मसंभव। सी ऑप्शन आपको सही कर लेना। इसके बाद अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा राजा जो है दंत दुर्ग का उत्तराधिकारी बना? ध्रुव, कृष्ण प्रथम, अमोघ वर्ष प्रथम या कीर्तिवर्मन सेकंड। तो कौन सा राजा दंत दुर्ग का उत्तर, उत्तराधिकारी बना था? वह है कृष्ण प्रथम। कृष्ण प्रथम राजा जो है दंत दुर्ग का उत्तराधिकारी बना था। दंत दुर्ग मतलब राष्ट्रकूट साम्राज्य की बात करेंगे। 736 से 756 ने चालुक्य साम्राज्य को पराजित कर राष्ट्रकूट साम्राज्य की नींव डाली। दंत दुर्ग ने उज्जैनी में हिरण्यगर्भ दान किया था तथा उन्होंने महाराजाधिराज परमेश्वर, परमभट्टारक इत्यादि उपाधियां धारण की थी। दंत का उत्तराधिकारी कृष्ण प्रथम था जिसने एलोरा के सुप्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था। तो एलोरा का जो सुप्रसिद्ध कैलाश मंदिर है इसका निर्माण किसने करवाया? तो कृष्ण प्रथम ने करवाया था। ये भी आप लोगों को नोट कर लेना। इसके साथ ही अगला प्रश्न है कि भारत पर सबसे पहले आक्रमण किस जनजाति ने किया था? अरब, तुर्क, अफगान, मंगोल। तो भारत में सबसे पहले आक्रमण एक जनजाति ने किया था और वह जनजाति कौन सी है? अरब जनजाति। पहला ऑप्शन सही कर लीजिए।
दोस्तों, भारत में मुसलमानों के आगमन को अरबों द्वारा सिंध की विजय के रूप में चिन्हित किया गया था। हालांकि इससे बहुत पहले अरबों के पास भारत के पश्चिमी तट पर पहले से ही बस्तियां थीं। सिंध के हिंदू शासकों की प्रारंभिक मुठभेड़ 636 में शुरू हुई और हाकम के नेतृत्व में खलीफा उमर इब्न अल खत्ताब ने ठाणे और भरूच के खिलाफ भारत पर कब्जा कर लिया। मोहम्मद बिन कासिम हज्जाज के आदेश के तहत 710 ईस्वी में एक बड़ी सेना के प्रमुख रूप में आगे बढ़े और मुकरान को वश में किया। बलूचि बलू बलूचिस्तान के माध्यम से आगे बढ़ गए और सात सौ ग्यारह बारह में सिंधु नदी के किनारे अपना वर्चस्व स्थापित किया। ये इनकी हिस्ट्री है। अगला है, उपनिषद किस प्रकार के ग्रंथ हैं? कहानी की पुस्तकें, कानून की किताबें, महान महाकाव्य, हिंदू दर्शन का स्रोत। तो उपनिषद किस प्रकार का ग्रंथ कहलाता है? तो यह हमारा हिंदू दर्शन का स्रोत। डी ऑप्शन को सही कर लेना। इसके बाद है आपका अगला प्रश्न है, हम्पी व्यापक रूप से किसके लिए प्रसिद्ध था? विजयनगर की राजधानी थी, गोलकुंडा की राजधानी थी, इसमें भारतीय महाकाव्यों का फारसी से अनुवाद था, मध्ययुगीन भारत में इसका सबसे बड़ा अस्तबल था। तो हम्पी व्यापक रूप से किसके लिए प्रसिद्ध था? तो यह विजयनगर की एक राजधानी थी। हम्पी जो है विजयनगर की राजधानी के रूप में प्रसिद्ध थी। आप सभी लोग जानते हैं कर्नाटक में हम्पी ने विजयनगर साम्राज्य की राजधानी के रूप में कार्य किया। तेरह सौ तिरालीस से पंद्रह सौ पैंसठ तक विजयनगर साम्राज्य की राजधानी के रूप में कार्य करता था। जब इसे डेक्कन मुस्लिम संघ द्वारा घेर लिया गया था तो हम्पी को इसके रणनीतिक स्थान के कारण चुना गया था, जो एक तरफ तुंगभद्रा नदी से घिरा हुआ था और दूसरी तरफ रक्षात्मक पहाड़ियों से घिरा हुआ था, इसलिए इस स्थान को चयन किया गया था ताकि सुरक्षित रहा जा सके। अगला प्रश्न, न्याय सूत्र के लेखक कौन है? कपिला, गौतम, व्यास, चरक। सभी कमेंट कीजिएगा। न्याय सूत्र के लेखक पूछा जा रहा है तो न्याय सूत्र के लेखक आपके गौतम हैं। बी ऑप्शन को यहाँ पे सही कर लेना है, सटीक आंसर कर लेना है। देखिए, आप सभी लोग जानते हैं कि न्याय सूत्र अक्षपाद गौतम द्वारा रचित एक प्राचीन भारतीय संस्कृत ग्रंथ है। छठी शताब्दी ईसा पूर्व और दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व के बीच यह रहित रचित हुआ है और यह हिंदू दर्शन के न्याय स्कूल का मूलभूत पाठ भी है। यह तर्क, ज्ञान मीमांसा और तत्व मीमांसा के नियमों से संबंधित भी है। तो न्याय सूत्र जो है आपका, यह अक्षपाद गौतम द्वारा रचित एक प्राचीन भारतीय संस्कृत ग्रंथ है।
अगला, सांची स्तूप का निर्माण किसने करवाया था? गौतम बुद्ध, अशोक, चोल या पल्लव ने करवाया था? सभी बताइएगा। तो हम किसकी बात करेंगे? सांची स्तूप का निर्माण की जब भी बात करते हैं अशोक का नाम आता है, तो यहाँ पे हम बी ऑप्शन सही कर लेंगे। देखिए सांची स्तूप महा सांची का एक महान स्तूप भारतीय के सबसे पुरानी पत्थर की संरचना में से एक मानी जाती है, जिसे मूल रूप से मौर्य सम्राट अशोक ने तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में बनवाया था। तो सांची जो स्तूप है किसने बनवाया? सम्राट अशोक ने तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में बनाया था। और ये लगभग चौवन फीट की ऊंचाई वाले इस विशाल गोलार्ध के गुंबद में एक केंद्रीय कक्ष है जहां भगवान बुद्ध के अवशेष भी रखे गए। अगला प्रश्न है, ध्यानपूर्वक समझिएगा, कौन सी गुफाएं मुंबई हार्बर में स्थित गढ़ी हुई गुफाओं की श्रृंखला है? अजंता, एलोरा, एलिफेंटा या कह सकते हैं बादामी। तो कौन सी गुफाएं जो मुंबई हार्बर में स्थित गढ़ी हुई गुफाओं की एक श्रृंखला है, वह कहलाती एलिफेंटा। एलिफेंटा गुफाएं महाराष्ट्र में मुंबई के पास मुंबई हार्बर में एलिफेंटा द्वीप या घरपुरी, शाब्दिक रूप से गुफाओं का शहर भी कहते हैं एलिफेंटा को। इस पर स्थित गढ़ी हुई गुफाओं का एक नेटवर्क है। द्वीप हिंदू और बौद्ध गुफाएं हैं। उन्नीस सौ सतासी में यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल के रूप में नामित किया गया। अगला प्रश्न है, ध्यानपूर्वक समझिएगा, फीडबैक कीजिएगा कि कैलाश का प्रसिद्ध रॉक कट मंदिर किस गुफा में स्थित है? जी हाँ, कैलाश का प्रसिद्ध एक मंदिर है रॉक कट मंदिर, यह अजंता की गुफा में स्थित है। यह आपके महाबलीपुरम में स्थित है या आपके एलोरा में या बादामी में स्थित है। सभी लोग कमेंट कीजिएगा। तो कैलाश का प्रसिद्ध रॉक कट मंदिर किस गुफा में स्थित है? वह आपके एलोरा में स्थित है। जब भी कैलाश की बात की जाती है एलोरा का नाम आता है। कैलाशनाथ मंदिर एक प्रसिद्ध मंदिर है। यह चौंतीस मठों और मंदिरों में से एक माना जाता है। दो किलोमीटर से अधिक तक फैला हुआ है। एलोरा महाराष्ट्र भारत में स्थित परिसर में एक उच्च बेसाल्ट चट्टान की दीवार में कंधे से कंधा मिलाकर खोदा गया था। इन चौंतीस मठों और मंदिरों में से कैलासा गुफा सोलह अपने आकर्षक अनुपात के कारण द्रविड़ वास्तुकला का एक उल्लेखनीय एग्जाम्पल्स है।
और आप ये भी जानते हैं कि आठवीं शताब्दी में राष्ट्रकूट राजा कृष्ण प्रथम ने इसे बनवाया था। राक टाक वास्तुकला की मूर्तिकला एक अलंकरण है। ये भगवान शिव के निवास कैलाश पर्वत को याद करने के लिए बनाया गया। ये एक चट्टान को तराश कर बनाया गया एक महापाषाण है और आठवीं शताब्दी में राष्ट्रकूट राजा कृष्ण प्रथम ने इसे बनवाया था। अगला प्रश्न है, कितने आश्रम जैन धर्म और बौद्ध धर्म के युग में बने थे? दो, तीन, चार, पाँच। देखिए, जैन और बौद्ध धर्म के युग में जितने आश्रम बने थे, टोटल चार आश्रम बने थे। और चार आश्रम कौन कौन से ये भी बताएंगे। चार आश्रमों में ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास, ये चार आश्रम हैं। आश्रमों की व्यवस्था ने पुरुषों को अपने जीवन का कुछ हिस्सा ध्यान में बिताने की अनुमति भी दी थी। तो कौन है? ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास। अगला प्रश्न है, चोल साम्राज्य का संस्थापक कौन था? विजयालय, उत्तम, राजाधिराज या गंधरादित्य की बात करते हैं। तो चोल साम्राज्य का संस्थापक आपका विजयालय था। पहला ऑप्शन सही कर लीजिएगा। इसके बाद आपका अगला प्रश्न है, सातवाहन वंश का सबसे महान राजा कौन था? हाल, सिमुक, सतकर्णी प्रथम, गौतमी पुत्र सातकर्णी। सातवाहन वंश सबसे महान राजा, सातवाहन वंश का सबसे महान राजा कौन था? और वह था गौतमी पुत्र सतकर्णी की बात करेंगे। इसके बाद अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता को धोलावीरा किसके लिए प्रसिद्ध है? मिट्टी के बर्तनों, जल संरक्षण, समुद्री बंदरगाह या रॉक कट आर्किटेक्चर। तो सिंधु घाटी सभ्यता जो धोलावीरा है यह किसके लिए प्रसिद्ध है? तो आपके जल संरक्षण के लिए प्रसिद्ध है। जी हाँ दोस्तों, धोलावीरा का सिंधु स्थल अपनी भविष्य की जल संचयन तकनीकों के लिए उल्लेखनीय है। इसने वर्षा का जल संचयन नेटवर्क, पानी की आपूर्ति करने वाले टैंकों, तालाबों की एक प्रणाली है। यहाँ तक कि सीवेज सिस्टम भी अपने समय के लिए उन्नत के लिए पर्याप्त सबूत भी है। तो धोलावीरा का जल संरक्षण उनकी उन्नत हाइड्रोलिक इंजीनियरिंग के बारे में बहुत कुछ बताता है और हमें सिखाता भी है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, मनुस्मृति में किस विषय का उल्लेख है? राजनीति, कानून, अर्थशास्त्र, खगोल। सभी लोग बताइए, मनुस्मृति में किस विषय का उल्लेख है? तो मनुस्मृति की जब भी बात की जाती है तो कानून का नाम आता है। मनुस्मृति की संरचना और सामग्री का सुझाव, यह मुख्य रूप से ब्राह्मणों, पुजारी वर्ग और क्षत्रियों, राजा, प्रशासन और योद्धा वर्ग पर लक्षित एक दस्तावेज है। पाठ ब्राह्मणों के लिए कानूनी और अपेक्षित गुणों पर एक हज़ार चौंतीस छंद हैं और सबसे बड़ा हिस्सा क्षत्रियों के लिए नौ सौ इकहत्तर छंदों को समर्पित करता है और इसका श्रेय महान प्रथम व्यक्ति कानूनविद मनु को दिया जाता है। तो आज की क्लास में हमने आपको ये बात किया। नंबर ये थर्ड है बाई जायसवाल सर। और आज की क्लास हम मध्यकालीन भारतीय इतिहास के जो प्रश्न है वो करेंगे, क्योंकि इतिहास आपके तीन चैप्टरों में है, प्राचीन, मध्य और आधुनिक। ये आपके भारतीय इतिहास कर रहे हैं, इसके बाद मध्य प्रदेश के इतिहास करेंगे, फिर इसके बाद अगले चैप्टर की बात करेंगे। तो सभी लोग तैयार हैं, सभी लोग तैयार हो जाइएगा। इस क्लास में हम 25 प्रश्न करने वाले हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न करने वाले हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न होने वाले हैं। इसके पहले भी ऑलरेडी दो क्लासें अपलोड हो चुकी हैं, जिसका आई बटन पर लिंक भी हम दे देंगे, प्लेलिस्ट भी बना दिया गया है, तो प्लेलिस्ट अवश्य ज्वाइन कीजिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न आप लोगों के स्क्रीन पर है, अली गौहर किस मुगल राजा को कहा जाता था? बहादुर शाह जफर, फर्रुख खासियर, फर्रुख सियर और शाह आलम द्वितीय, या इनमें से कोई नहीं। तो अली गौहर किस मुगल राजा को कहा जाता था? तो अली गौहर दोस्तों शाह आलम द्वितीय को कहा जाता था। अली गौहर किस मुगल राजा को कहा जाता था? शाह आलम द्वितीय को कहा जाता था। इसके बाद आपका दूसरा प्रश्न, एतमादुद्दौला का मकबरा किसने बनवाया था? नूरजहां ने, शाहजहां ने, एतमादुद्दौला स्वयं ने बनवाया था, या इनमें से कोई नहीं? सभी कमेंट कीजिएगा। एतमादुद्दौला का मकबरा किसने बनवाया था? देखिए कहीं कहीं आपको लिखा मिलेगा उसने स्वयं बनवाया था, तो ऐसा नहीं है, क्योंकि जो उनका जिनका देहांत हो जाता है स्वयं तो बनवाते नहीं है। तो उनकी बेटी थी नूरजहां, नूरजहां ने बनवाया था। जी हाँ दोस्तों, एतमादुद्दौला नूरजहां के पिता थे। एतमादुद्दौला का मकबरा नूरजहां ने स्वयं बनवाया था। ये संपूर्ण संगमरमर से बना हुआ है और इसमें बहुमूल्य पत्थरों की नक्काशी भी की गई है। तो किसने बनवाया? नूरजहां ने बनवाया था। नूरजहां कौन थी? उनकी बेटी थी। अगला, मुगल सम्राट की शुरुआत किस वर्ष हुई? 1520, 1522, 1538, 1526। सभी कमेंट कीजिएगा। तो मुगल सम्राट की शुरुआत किस वर्ष से हुई है, सभी लोग बताइएगा। तो दोस्तों मुगल सम्राट की जो शुरुआत हुई है वह आपके 1526 से हुई है। ऑप्शन नंबर डी में जो दिया गया है वह सही हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, मुगल सम्राट की शुरुआत के बारे में बात करते हैं तो 1526 में हुआ था। और ये दोस्तों आपके बाबर से युद्ध में इब्राहिम लोधी मारा गया और मुगल वंश की शुरुआत हुई थी। तो मुगल वंश की शुरुआत किससे हुई थी? जब बाबर से युद्ध हुआ और इब्राहिम लोधी जो है मारा गया था, तब से वहाँ मुगल वंश की शुरुआत हो गई थी। इसके बाद है फोर्थ क्वेश्चंस, फोर नंबर का प्रश्न है जो आप लोगों की स्क्रीन पर है। शेर शाह सूरी ने किसके सिक्के चलवाए? सोने चांदी के, सोने और तांबे के, तांबे और चांदी के, सोने चांदी तांबे तीनों के चलवाए थे। तो शेर शाह सूरी ने किसके सिक्के चलवाए सभी लोग बताइएगा। जी हाँ दोस्तों, शेर शाह सूरी ने किसके सिक्के चलवाए थे? तो यहाँ पे दोस्तों राइट ऑप्शन आ चुका है, सोने चांदी और तांबे तीनों के सिक्के चलवाए थे। डी ऑप्शन सही कर लीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, शेर शाह सूरी ने चांदी, सोने चांदी तांबे तीनों प्रकार के सिक्के चलवाए थे। इसके बाद अगला प्रश्न है, पांचवा प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर है। जाटों का प्लेटो किसे कहा जाता था? सूरजमल, जवाहर सिंह, गोकुला या राजा राम? सभी लोग बताइएगा, जाटों का प्लेटो किसे कहा जाता था? देखिए दोस्तों, वर्ग एक में हमने देखा है BA, MA, BSc, MSc, MCom, BCom इस प्रकार के प्रश्न पूछे गए थे। तो ये तो पता है कि नाइन्थ टू ट्वेल्थ आने वाला है आपके वर्ग दो में <coughs> नाइन्थ टू ट्वेल्थ तक ज़्यादातर इलेवन ट्वेल्थ के रहेंगे टॉपिक, तो ये ध्यान दीजिएगा। इलेवन ट्वेल्थ के जो आपके टॉपिक है सिलेबस में उनको अवश्य पढ़ लीजिएगा। तो जाटों का प्लेटो किसे कहा जाता था? तो सूरजमल को कहा जाता था। पहला ऑप्शन सही कर लीजिएगा। सूरजमल की बात करें, सूरजमल 1756 से 1763 तक भरतपुर में जाट राजवंश का राजा था। उसे जाटों का प्लेटो कहा जाता था। तो जाटों का प्लेटो किसे कहा जाता था? सूरजमल को कहा जाता था। और अगला प्रश्न है जो आप लोगों की स्क्रीन पर है कि संगम काल में पिल्लई शब्द किसके लिए प्रयोग होता था? छात्र के लिए, शिक्षक के लिए, पुजारी के लिए, लेखक के लिए। तो संगम काल में पिल्लई शब्द किसके लिए प्रयोग होता था? तो पिल्लई शब्द जो है किसके लिए प्रयोग होता था? छात्र के लिए प्रयोग होता था। संगम काल एक तमिलनाडु का एक प्रमुख काल था, उसमें पिल्लई शब्द छात्रों के लिए प्रयोग होता था। तो कहाँ का था? तमिलनाडु का एक प्रमुख काल था।
अगला प्रश्न है, तुंगभद्रा ने तट पर कौन सा साम्राज्य विकसित हुआ? तुंगभद्रा के तट पर जो है कौन सा साम्राज्य विकसित हुआ था? विजयनगर, बहमानी, चालुक्य या चोल? तो तुंगभद्रा के तट पर कौन सा साम्राज्य जो है विकसित हुआ था? वह है आपका विजयनगर। पहला ऑप्शन सही कर लीजिएगा। विजयनगर की स्थापना हरिहर और बुक्का नामक दो सगे भाइयों द्वारा हुई थी और यह मध्यकाल का सबसे बड़ा हिंदू साम्राज्य था, हरिहर और बुक्का का। अगला प्रश्न है, मलेबिद और वेल्लूर के मंदिर किस वंश के राजाओं ने बनवाए थे? काकती, होयसल, चालुक्य, विजयनगर। सभी कमेंट कीजिएगा मेरे प्यारे प्यारे भाइयों के प्यारे प्यारे बहनें गृहिणी जिनका सपना है टीटी एग्जाम को फतेह करना। जायसवाल सर आप सभी का अभिनंदन स्वागत कर रहे हैं। तो मलेबिद और वेल्लूर के मंदिर किस वंश के राजाओं ने बनवाया था? तो हम बात कर रहे हैं होयसल, बी ऑप्शन की बात करें। जी हाँ दोस्तों, मलेबिद और वेल्लूर के मंदिर जो है होयसल राजाओं ने बनवाए थे। अगला प्रश्न है स्क्रीन पर है, अकबरनामा के लेखक अबुल फजल ने मुगल साम्राज्य में अपने समय की शुरुआत किस रूप में की थी? सूबेदार के रूप में, मनसबदार के रूप में, दरबारी के रूप में या सैनिक के रूप में की थी? तो अकबरनामा के जो लेखक थे अबुल फजल, इन्होंने मुगल साम्राज्य में अपने समय की शुरुआत किस रूप में की थी? तो अपने समय की शुरुआत जो है मनसबदार, <coughs> बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अबुल फजल को 1574 के करीब अकबर ने मिलवाया गया था। अबुल फजल को 1574 करीब अकबर से मिलवाया गया और उसे मनसबदार के रूप में सूचीबद्ध किया गया था। पंद्रह सौ नवासी में अकबर के कहने पर अबुल फजल ने अकबरनामा लिखना शुरू किया, जो अकबर के शासनकाल का सबसे विस्तृत इतिहास है। तो अकबर के शासनकाल का सबसे विस्तृत इतिहास कौन है? वह है अकबरनामा। किसने लिखा? अबुल फजल ने लिखा। अकबरनामा शुरू में पंद्रह सौ छियानवे में बनकर तैयार हुआ, लेकिन बाद में इसका लेखा जोखा सोलह सौ छः एक तक चलता रहा। जो जो कहते हैं ना एडिटिंग होती है उसमें क्या जोड़ना क्या घटाना, तो वो सोलह सौ एक तक चलता रहा। भारत में मुस्लिम शासन स्थापित करने का श्रेय किसको जाता है? अरब, तुर्क, मंगोल या पर, पर्सियन को जाता है। तो भारत में मुस्लिम शासन स्थापित करने का श्रेय किसको जाता है?
तो हम बात करेंगे तुर्क को जाता है। किसकी, किसको जाता है? तुर्क। भारत में मुस्लिम शासन स्थापित करने का श्रेय तुर्क को जाता है। देखिए, भारत पर उनकी विजय का कारण क्या है निहित? तुर्कों की विजय का कारण क्या है? कि उन्होंने अपने धार्मिक उत्साह में अधिक कट्टरता के साथ धर्मांतरण के माध्यम से इस्लाम का नेतृत्व ग्रहण किया था। उनकी नस्ल का श्रेष्ठता की भावना थी, प्रचार करने का दृढ़ संकल्प था। इस्लाम उन्होंने अपने हथियारों की ताकत में विश्वास था। तुर्कों ने पश्चिमी के, पश्चिमी एशिया के एक बड़े हिस्से पर विजय प्राप्त की और फिर पश्चिमी के बाद फिर पूर्व की ओर बढ़ते हुए गजनी के सुल्तान महमूद के साथ भारत में प्रवेश किया, जो भारत में गहराई से प्रवेश करने वाले पहले व्यक्ति थे। इसके बाद अगला प्रश्न है कि मुगलों का मानक सोने का सिक्का क्या था? मोहर, जीतल, रुपया, टंका। तो मुगलों का मानक सोने का सिक्का जो था वह था मोहर। क्या था दोस्तों? मोहर। पहला ऑप्शन सही कर लीजिए। मुगलों का मानक सोने का सिक्का लगभग 170 से 75 ग्रेन का मोहर था और अबुल फजल ने अपनी आइन ए अकबरी में संकेत दिया कि एक मोहर नौ रुपये के बराबर होता है और आधा और चौथाई मोहर भी ज्ञात किया गया था। तो आइन ए अकबरी में संकेत दिया गया था कि मोहर जो नौ रुपये के बराबर होता है, यानी एक मोहर की कीमत नौ रुपये। इसके बाद आइए बात करेंगे अगले प्रश्न की। प्रारंभिक मध्ययुगीन काल के समय पहले चरण के दौरान व्यापार और वाणिज्य के संबंध में कौन सा सच दिया गया है? पहला है कि प्रचलन में सिक्के बहुत खराब गुणवत्ता के थे और उनकी क्रय शक्ति बहुत कम थी। पाल और सोना ने अपनी सरकार के दौरान बहुत सारे सिक्कों का निर्माण किया। या इस अवधि के पहले चरण के दौरान मौद्रिक अर्थव्यवस्था की कमी व्यापार में गिरावट का संकेत देती है। तो फर्स्ट और थर्ड यहाँ पे हमारा माना गया है कि प्रारंभिक मध्ययुगीन काल के पहले चरण के दौरान व्यापार और वाणिज्य के संबंध में जो सच है कि प्रचलन में सिक्के बहुत खराब गुणवत्ता के थे और उनका क्रय शक्ति बहुत कम था। साथ ही साथ इस अवधि के पहले चरण के दौरान मौद्रिक अर्थव्यवस्था की कमी व्यापार में गिरावट का संकेत देती है। तो जो पहला ऑप्शन है, पहला और तीसरा जो है दोनों वाला हमारा सही हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम बात करेंगे आपके अगले प्रश्न की, जो ऑलरेडी आप लोगों के स्क्रीन पर है।
अगला प्रश्न है, गजनी के महमूद को निम्न में से या निम्नलिखित में से किस भाई के साथ उत्तराधिकार का संक्षिप्त युद्ध लड़ना पड़ा? साबुतगिन, मसूद, इब्राहिम, इस्माइल। तो गजनी के महमूद को इनमें से किस भाई के साथ उत्तराधिकार का संक्षिप्त युद्ध लड़ना पड़ा था? और वह था इस्माइल। महमूद सुबुक्तगीन का सबसे बड़ा पुत्र था। अपने पिता सुबुक्तगीन के मृत्यु के बाद महमूद 27 वर्ष की आयु में अपने भाई इस्माइल के साथ उत्तराधिकार के एक संक्षिप्त युद्ध के बाद सिंहासन पर बैठा। अगला प्रश्न है, मोहम्मद बिन कासिम जो 712 ईस्वी में सिंध पर सफलतापूर्वक आक्रमण करने वाले पहले मुस्लिम थे, किस खलीफा के कमांडर थे? रशीदुन खलीफा, उमय्यद खलीफा, अबू खलीफा या फातिमिद खलीफा? चार ऑप्शंस आपकी स्क्रीन पर दिए गए। तो मोहम्मद बिन कासिम जो 1712 ईस्वी में सिंध पर सफलतापूर्वक आक्रमण करने वाले पहले मुस्लिम थे, किस खलीफा के कमांडर थे? तो उमय्यद खलीफा। किसकी बात करेंगे? उमय्यद खलीफा के कमांडर थे। और इन्होंने ब्राह्मण वंश के जो तीसरे और अंतिम महाराजा दाहिर थे उनको हराने में सक्षम भी था यह। और राजा दाहिर अरोर के युद्ध में मारा गया। राजा दाहिर किसके युद्ध में? अरोर के युद्ध में मारा गया था। मोहम्मद बिन कासिम की सफलता के समय निरूण किसके अधीन था? जयसिंह, दाहिर, बजरा, इनमें से कोई नहीं। तो मोहम्मद बिन कासिम की सफलता के समय निरूण जो है किसके अधीन था? तो जयसिंह के अधीन था। मोहम्मद बिन कासिम ने निरूण की ओर कूच किया और निरूण दाहिर के पुत्र जयसिंह के अधीन था। जैसे ही अरबों ने आक्रमण किया, जयसिंह किले को एक पुजारी को सौंपकर भाग गया। जयसिंह किले को एक पुजारी को सौंपकर वह भाग गया था। उत्तरी सीमाओं से भारत पर अपने प्रारंभिक हमलों में मोहम्मद गौरी ने निम्नलिखित में से किस दर्रे को चुना? खैबर दर्रे, गोमल दर्रे, हाजीगक या बोलन दर्रे। उत्तरी सीमाओं से भारत पर अपने प्रारंभिक हमलों में मोहम्मद गौरी ने जिस दर्रे को चुना था वह दर्रा है गोमल दर्रा। उत्तरी सीमा पर भारत पर अपने प्रारंभिक हमलों में मोहम्मद गौरी ने किस दर्रे को चुना था? गोमल दर्रे को चुना था।
इसके बाद अगला प्रश्न है कि बलबन को किस सुल्तान का उत्तराधिकारी बनाया? बहराम शाह, रजिया सुल्तान, रुकनुद्दीन, फिरोज शाह, नसरुद्दीन महमूद। तो बलबन को किस सुल्तान का उत्तराधिकारी बनाया गया? वह आपके नसरुद्दीन महमूद। जी हाँ दोस्तों, नसरुद्दीन महमूद के बाद गयासउद्दीन बलबन को उत्तराधिकारी बनाया गया, जो मामलुक वंश का नौवां सुल्तान था। इसने बारह सौ छाछठ ईस्वी से लेकर बारह सौ छियासी ईस्वी तक दिल्ली सल्तनत पर शासन किया और यह जो है शमसुद्दीन इल्तुतमिश और अलाउद्दीन खिलजी के बीच सल्तनत का सबसे शक्तिशाली शासक था। किसकी? उद्दीन बलबन की बात करेंगे। अगला, निम्नलिखित में से कौन सा अध्यादेश अलाउद्दीन खिलजी द्वारा पारित किया गया था? ये अध्यादेश है, तो कौन सा अध्यादेश अलाउद्दीन खिलजी द्वारा जो है पारित किया गया था? रईसों की संपत्ति की जब्ती की जाए, रईसों की सभी गुप्त गतिविधियों की सूचना तुरंत सुल्तान को दी गई, शराब और नशीले पदार्थों का प्रयोग प्रतिबंधित किया गया था, सुल्तान की अनुमति के बिना सामाजिक समारोहों और उत्सवों की मनाही थी, यानी उसके अनुमति के बिना आप सामाजिक समारोह उत्सव नहीं मना सकते थे। तो अलाउद्दीन खिलजी द्वारा पारित किया गया था कौन कौन से अध्यादेश, ये नीचे ऑप्शन दिए गए हैं। तो जो डी ऑप्शन दिया गया है एक दो तीन चार, ये चारों आदेश पारित किए गए थे अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा कि रईसों की संपत्ति को जब्त किया जाए और रईसों के सभी गुप्त गतिविधियों की सूचना तुरंत सुल्तान को दी गई, शराब नशीले पदार्थों का प्रतिबंध किया गया और सुल्तान की अनुमति के बिना सामाजिक समारोह और उत्सवों की मनाही की गई। ये अध्यादेश अलाउद्दीन खिलजी द्वारा पारित किया गया था। इसके बाद हम बात करेंगे अगले प्रश्न की। निम्नलिखित में से किसे अलाउद्दीन खिलजी ने उत्तर पश्चिमी सीमा की रक्षा के लिए मार्च के वार्डन के रूप में नियुक्त किया था? उलुग खान, नुसरत खान, मालिक कफूर, काफूर या गाजी मलिक की बात करते हैं। तो अलाउद्दीन खिलजी ने उत्तर पश्चिमी सीमा की रक्षा के लिए मार्च के वार्डन के रूप में नियुक्त किया गया था गाजी मलिक को। इसके बाद अगला प्रश्न है, पानीपत की पहली लड़ाई निम्नलिखित में से किस वर्ष में हुई थी? 1520, 1526, 1530, 1535। तो पानीपत की पहली लड़ाई इनमें से किस वर्ष में हुई थी? तो हम बात करेंगे 1526 में, पानीपत का पहला युद्ध।
पानीपत का पहली जो लड़ाई है 1526 ईस्वी में हुई, इब्राहिम लोदी पराजित और मारा गया था। उसके साथ सल्तनत काल समाप्त हो गया और बाबर को दौलत खान लोदी ने भारत पर आक्रमण करने के लिए आमंत्रण या आमंत्रित भी किया था। तो पानीपत की पहली लड़ाई में इब्राहिम लोदी पराजित हुआ और मारा भी गया। इसके साथ साथ जो सल्तनत काल भी समाप्त हो गया था इब्राहिम लोदी के बाद, और बाबर को दौलत खान लोदी ने, किसने? दौलत खान लोदी ने भारत पर आक्रमण करने के लिए आमंत्रित किया था। तो कहीं ना कहीं भारत वाले ही शामिल थे तब, ठीक है, घर का बेदी लंका ढोवे, तो उस प्रकार का आपका होता है। इसके बाद अगला प्रश्न है, पुर्तगाली यात्री डोमिंगो पेस और बारबोसा निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में भारत आए थे? देवराय प्रथम, देवराय द्वितीय, कृष्ण देवराय या अच्युत देवराय? सभी कमेंट कीजिए। पुर्तगाली यात्री डोमिंगो पेस और बारबोसा जो है किसके शासनकाल में भारत आए थे? तो कृष्ण देवराय के शासनकाल में भारत आए थे पुर्तगाली यात्री डोमिंगो पेस और बारबोसा कृष्ण देवराय के शासनकाल में आए थे। इसके बाद अगला जो प्रश्न है आपके स्क्रीन पर है कि पुष्टि मार्ग संप्रदाय शंकराचार्य द्वारा स्थापित किया गया था या कृष्ण भक्ति को एक महान आधार दिया, उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? केवल एक, केवल दो, या एक और दो दोनों, ना तो एक ही ना तो दो ही। देखिए पुष्टि मार्ग संप्रदाय के बारे में जो सही दिया गया है केवल दो, कि कृष्ण भक्ति को एक महान आधार दिया गया पुष्टि मार्ग संप्रदाय, सेकंड वाला, तो जहाँ पे बी ऑप्शन दिया गया है वह हमारा सही हो जाएगा। इसी के <coughs> साथ ही अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सबसे पहले सिख गुरु और सिख धर्म के संस्थापक थे? गुरु गोविंद सिंह, गुरु अंगद सिंह, गुरु नानक सिंह, गुरु हरगोविंद सिंह। तो इनमें से कौन जो पहले सिख और, ए, सिख गुरु और सिख धर्म के संस्थापक थे? वह गुरु नानक जी। सिख गुरु और सिख धर्म के संस्थापक कौन थे? पहले गुरु नानक जी थे। और जो एक निर्गुण भक्ति संत और एक समाज सुधारक भी आपके नानक जी थे। और उनका जन्म तलवंडी गांव में एक खत्री परिवार में हुआ था, जिनका अब ननकाना कहा जाता है। ठीक है, जो खत्री परिवार था उसे किस नाम से जाना जाता है? ननकाना परिवार के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध पंचरत्न कृतियों की रचना की है? त्यागराज, नरसिंह मेहता, चैतन्य महाप्रभु, वल्लभाचार्य।
तो निम्नलिखित में से किसने जो है प्रसिद्ध पंचरत्न जो है पंचरत्न कृतियों की रचना की है? वह त्यागराज। जी हाँ, त्यागराज जो है प्रसिद्ध पंचरत्न कृतियों की रचना की है, त्यागराज ने की है। संत त्यागराज कर्नाटक संगीत के महान संगीतकारों में से एक थे। इन्होंने भगवान राम की स्तुति में हजारों भक्ति रचनाओं की रचना की, जिनमें से अधिकांश तेलुगु में। उन्होंने प्रसिद्ध पंचरत्न की कृतियों की भी रचना की है। तो संत त्यागराज कर्नाटक के संगीत के महान संगीतकारों में से एक थे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन जो है पाकपट्टन तीर्थ के रहस्यवादी घेरे का हिस्सा बन गया? मखदुरन अलाउद्दीन अली, अब्दुल कुदुस गंगोही, मुहिबुल्ला इलाहाबादी, सलीम चिश्ती। तो इनमें से जो है दोस्तों पाकपट्टन तीर्थ के रहस्यवादी घेरे का जो हिस्सा बन गया था वह था सलीम चिश्ती। जय दोस्तों, सलीम चिश्ती जो बाबा फरीद के वंशज थे, सम्राट अकबर के शासनकाल के दौरान रहते थे। उनका परिवार पंजाब से सीकरी चला गया, जहां वे पाकपट्टन मंदिर के रहस्यवादी घेरे का हिस्सा बन गए थे। तो आज की क्लास में हमने कंप्लीट किया मध्य, तो सभी लोग playlist में, और जो हम सिलेबस वाइज चल रहे हैं, history का चैप्टर, इतिहास का चैप्टर चल रहा है, आपके प्राचीन भारतीय इतिहास, मध्यकालीन भारतीय इतिहास, आधुनिक भारतीय इतिहास, इसके बाद फिर मध्य प्रदेश का प्राचीन और मध्यकालीन और आधुनिक करेंगे। इसके बाद नए सेशन की बात करेंगे। तो पूरे सेशन की कंप्लीट प्रिपरेशन करेंगे ए टू जेड, ताकि 120 में से आप लोगों का जो स्कोर है 100 प्लस अवश्य आ सके, क्वालिफाइड सभी लोग हो सकें। तो सभी लोग तैयार हो जाइएगा। आज की क्लास का पहला प्रश्न है, कल हमने 25 प्रश्न किए थे मध्यकालीन भारतीय इतिहास से, आज हम और 25 प्रश्न करने जा रहे हैं जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। निम्नलिखित में से कौन जो है बुरहान फर्स्ट की सरकार में मंत्री बना और राज्य की धार्मिक नीतियों को प्रभावित करना शुरू कर दिया? मलिक अंबर, टोडरमल, शाहिर ताहिर, इस्माइली या इनमें से कोई नहीं। सभी कमेंट कीजिएगा। जी हाँ, मेरे प्यारे प्यारे भाइयों के प्यारी प्यारी बहनें, गृहिणी, जिनका सपना है टीटी एग्जाम को फतेह करना, टीटी एग्जाम को क्रैक करना, हंड्रेड प्लस स्कोर प्राप्त करना, नाइन्टी प्लस से सभी क्वालिफाइड हो जाते हैं। तो बुरहान फर्स्ट की सरकार में मंत्री बना और राज्य की धार्मिक नीतियों को प्रभावित करना शुरू कर दिया, वह है शाह ताहिर इस्माइली। सी ऑप्शन सही कर लीजिएगा। शाह ताहिर इस्माइली फारस के एक प्रवासी शिया विद्वान थे। इन्होंने सोलहवीं शताब्दी में दक्कन का दौरा किया और बुरहान फर्स्ट के डोमेन में बस गए। वे जल्द ही बुरहान फर्स्ट की सरकार में मंत्री बन गए और उन्होंने राज्य की धार्मिक नीतियों को प्रभावित करना जो है शुरू कर दिया।
इसके बाद अगला प्रश्न है, मलिक अंबर कौन था? मंत्री था, दास था, कवि था, इनमें से कोई नहीं। इसी प्रकार के एग्जाम में प्रश्न पूछे जाएंगे। तो मलिक अंबर कौन था दोस्तों? सभी लोग बताइए, मलिक अंबर कौन था? तो मलिक अंबर एक दास था। क्या था? मलिक अंबर जो है एक दास था। दोस्तों मुगलों के कब्जे के बाद भी अहमदनगर राज का एक निश्चित हिस्सा अभी भी बना हुआ था और मलिक अंबर द्वारा पुनर्जीवित किया गया था। मलिक अंबर एक एबिसिनियन गुलाम था। मलिक अंबर क्या था? एक एबिसिनियन गुलाम था जिसने मुर्तजा द्वितीय के तहत वास्तविक शासक के रूप में पूर्ण शक्ति ग्रहण की थी। तो दास की बात करेंगे तो मलिक अंबर कौन था? एक दास था। इसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने किताब ए नवरास की पुस्तक लिखी? जी हाँ, किसने लिखी थी? सभी लोग कमेंट कीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, आपके स्क्रीन पर आंसर है और सभी को कमेंट करना है कि इनमें से जो है किसने किताब ए नौरास पुस्तक लिखी। Malik Hasan Bahri, Ibrahim Adil Shah second, Ali Adil Shah first, Burhan Nizam Shah. तो किताब ए नौरास पुस्तक किसने लिखी है? तो इब्राहिम आदिल शाह सेकंड ने लिखी है। सेकंड ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। किताब ए नौरास पुस्तक किसने लिखी? इब्राहिम आदिल शाह सेकंड। इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय ने 1580 ईस्वी से 1627 ईस्वी तक बीजापुर की सल्तनत पर शासन किया। वह संगीत के महान संरक्षक थे। इन्होंने कई संगीत वाद्य यंत्र बजाए भी हैं और इन्होंने दखनी में किताब ए नौरस मतलब नौ रसों की पुस्तक भी लिखी थी। तो कहाँ पर लिखी? दखनी में। अगला प्रश्न है, ध्यानपूर्वक अपना फीडबैक कीजिएगा। भारत में निम्नलिखित में से किस शासक ने सभी धार्मिक मामलों को अपने हाथों में लेने के लिए महजरनामा जारी किया था? जहांगीर, अकबर, औरंगजेब, शाह आलम। चार ऑप्शंस आपकी स्क्रीन पर दिए गए हैं। तो भारत में जिस शासक ने सभी धार्मिक मामलों को अपने हाथों में लेने के लिए महजरनामा जो है जारी किया गया था, वह है किसके द्वारा, किस शासक ने? अकबर। जी हाँ दोस्तों, अकबर ने सभी धार्मिक मामलों को अपने हाथों में लेने के लिए महजरनामा घोषित या जारी किया। इसने उन्हें धार्मिक मामलों में सर्वोच्च बना दिया। उसने उलेमाओं के प्रभुत्व को रोकने के लिए महजरनामा जारी किया। इसे फौजी ने पंद्रह सौ उन्यासी में लिखा था। तो महजरनामा किसने लिखा था? फौज, फैजी ने लिखा था।
किसने जारी किया? अकबर ने। लिखा किसने? फैजी ने। कब लिखा? पंद्रह सौ उन्यासी में लिखा था। तो दोनों चीज़ों को आपको कवर कर लेना है। अगला प्रश्न है, जहांगीर की मृत्यु निम्नलिखित में से किस वर्ष हुई थी? उन्नीस, सोलह सौ सत्ताईस, सोलह सौ तीस, सोलह सौ तैंतीस, सोलह सौ छत्तीस में। तो जहांगीर की मृत्यु आपको बताना है किस वर्ष हुई थी, तो वह हुई थी दोस्तों सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। जहांगीर की मृत्यु जो है 28 अक्टूबर 1627 में हुई। जब जहांगीर की मृत्यु हुई तो शाहजहां आगरा पहुंच गया और रईसों, प्रमुख दीवान आसफ खान और सेना के समर्थन से मुगल साम्राज्य की गद्दी पर बैठा। तो कौन बैठा जहांगीर की मृत्यु के बाद? शाहजहां। और 28 अक्टूबर 1627 ईस्वी में कश्मीर से वापस आते समय रास्ते में ही भीमवार नामक स्थान पर निधन हो गया था। लाहौर के पास शाहदरा में रावी नदी के किनारे दफनाया गया। जहांगीर के समय को चित्रकला का स्वर्णकाल कहा जाता था। प्रश्न कभी-कभी पूछा जाता है किसके समय में चित्रकला का स्वर्णकाल कहा जाता था, तो जहांगीर के समय। और जहांगीर को किस नदी के किनारे दफनाया गया था, तो रावी नदी के किनारे दफनाया गया था। और ये लाहौर के पास शाहदरा पर, शाहदरा पर है। ठीक है, तो इन चीज़ों को, छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं, इंपॉर्टेंट होती हैं एग्जाम की वजह से। निम्नलिखित में से किस युद्ध ने शेर शाह को सूरी वंश की स्थापना में मदद की? कन्नौज की लड़ाई, चौसा का युद्ध, दुहरिया की लड़ाई या चंदेवाली की लड़ाई? तो जिस युद्ध में शेर शाह को सूरी वंश की स्थापना में मदद की थी वह चौसा का युद्ध पंद्रह सौ उनतालीस। तो चौसा का युद्ध कब लड़ा गया? पंद्रह सौ उनतालीस में। और चौसा की लड़ाई जो है मुगल सम्राट हुमायूं और अफगान शेर शाह सूरी के बीच एक उल्लेखनीय सैन्य जुड़ाव था। यह 26 जून पंद्रह सौ उनतालीस को चौसा आधुनिक बिहार में लड़ा गया था। इसने शेर शाह को सूरी वंश की स्थापना में मदद की थी। <clears throat> अगला प्रश्न है, किस युद्ध में शेरशाह सूरी का सामना जैता और कुंपा के कमांडरों के नेतृत्व वाली राठौर सेना से हुआ था? जोधपुर की लड़ाई, समेल की लड़ाई, लालसोट की लड़ाई या चंदेरी की लड़ाई? तो जिस युद्ध में शेरशाह सूरी का सामना जैता और कुंपा के कमांडरों के नेतृत्व वाली राठौर सेना से हुआ था वह कहलाती है समेल की लड़ाई। समेल के युद्ध में शेरशाह सूरी का सामना जैता और कुंपा के कमांडरों के नेतृत्व वाली राठौर सेना से हुआ था। किस लड़ाई में? समेल की लड़ाई पे हुआ था। इसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने गयास बेग, नकीब खान और नियामतुल्ला जैसे विद्वानों का संरक्षण दिया? जहांगीर, अकबर, शाहजहां, औरंगजेब। देखिए, जिसने गयास बेग और नकीब खान, नियमतुल्ला जैसे विद्वानों को संरक्षण दिया था वह आपका जहांगीर है। किसने दिया था? जहांगीर ने गयास बेग, नकीब खान और नियामतुल्ला जैसे विद्वानों को संरक्षण दिया। जहांगीर की बात करें। जहांगीर के शासनकाल के दौरान अब्दुल हमीद लाहौरी ने पादशाह नमह और खफी खान ने मुंतखब एक लुबाब लिखा था। प्रश्न आ सकता है कि अब्दुल हमीद लाहौरी ने पदशाह नमह, तो पदशाह नमह किसने लिखा? अब्दुल हमीद लाहौरी ने लिखा। और मुंतखब ए लुबाब किसने लिखा? तो खफी खान ने लिखा था। ये इन दोनों चीज़ों को आपके रिमाइंड कर लेना, एग्जाम के जैसे इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है सल्तनत और मुगल काल में किसानों को बीज, कृषि उपकरण आदि के लिए दिए गए ऋण को सटीक रूप में परिभाषित करता है? बांध, दहशाला, तक्कावी या नैस्की की बात करेंगे। इनमें से वह शब्द जो है सल्तनत और मुगल काल में किसानों को बीज, कृषि उपकरण आदि के लिए दिए गए ऋण को सटीक रूप से जो परिभाषित कर सकता है वह आपका है तक्कावी। जी हाँ दोस्तों, तक्कावी जो होता है यह लोगों को कृषि के लिए पुनर्वास के लिए दिए जाने वाला ऋण होता है। इसके लिए कृषि के लिए पुनर्वास के लिए जो ऋण दिया जाता है उसे तक्कावी बोला जाता है। और इसकी शुरुआत तुगलक ने की थी। किसने की थी? तुगलक ने, इसलिए इसका नाम तक्कावी पड़ा था। और कृषि विकास के लिए यह ऋण दिया जाता है। तो प्रश्न आ जाए कि कृषि विकास के लिए ऋण दिया जाता था तुगलक में, तो वह तक्कावी के नाम से दिया जाता था। अगला, अकबर के शासनकाल में मुगल साम्राज्य कितने सूबों में विभाजित था? दस सूबों में, ग्यारह सूबों में, बारह सूबों में या तेरह सूबों में विभाजित था। तो अकबर के शासनकाल के समय जो है मुगल साम्राज्य जितने सूबों में विभाजित था, तो मुगल साम्राज्य टोटल बारह सूबों में विभाजित था। कौन कौन से वह सूबे थे? तो अकबर शासनकाल के दौरान मुगल साम्राज्य बारह सूबों में या प्रांतों में विभाजित था। इलाहाबाद, आगरा, अवध, अजमेर, अहमदाबाद, बिहार, बंगाल, दिल्ली, काबुल, लाहौर, मालवा और मुल्तान थे।
तो ये हमारे टोटल बारह थे। इसके बाद अगला प्रश्न है जो आप लोगों को नोट कर लेना है, फीडबैक करना है, अच्छे तरीके से समझना है। टेलीग्राम से join kiyiye, फ्री में नोट्स और पीडीएफ फाइल प्राप्त कीजिए। साथ ही साथ इंस्टाग्राम फेसबुक पेज को फेसबुक पेज को अवश्य फॉलो कर लीजिएगा। दोस्तों, अकबर के प्रशासन में दीवान के निम्नलिखित में से कौन से कार्य थे? जी हाँ, अकबर के प्रशासन में दीवान के मुख्य कार्य पूछे जा रहे हैं और ये एक दो तीन ऑप्शंस में दिए गए हैं। नीचे कूट भाषा में दिया गया है कि कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, तो अकबर के प्रशासन में दीवान के जो कार्य थे दोस्तों, दीवान का कार्य दीवान को सूबों में राजस्व संग्रह और पर्यवेक्षण करना था और सभी व्ययों का लेखा जोखा रखना था। उनसे खेती के क्षेत्र में वृद्धि की भी उम्मीद थी। कभी-कभी किसानों को उनके कार्यालय के माध्यम से तकावी व अग्रिम ऋण दिया जाता था। तो तीनों आपके सही है, तो डी ऑप्शन को हम यहाँ पे चयन कर लेंगे कि नीचे दिए गए कूट में से तीनों हमारे जो है अकबर के प्रशासन में दीवान के लिए कार्य थे। इसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कवियों में से कौन जो है असद नाम से उर्दू गजल लिखता था? जी हाँ, इनमें से कौन ऐसे कवि हैं जो असद नाम से उर्दू गजल लिखता था? मीर तकी मीर, दुष्यंत, मिर्जा गालिब या अमीर खुसरो। तो असद नाम से उर्दू गजल जो लिखता था वह था मिर्जा गालिब। जी हाँ दोस्तों, मिर्जा गालिब का पूरा नाम था मिर्जा असदुल्ला बेग खान था। हम में से ज़्यादातर लोग गालिब के नाम से जानते हैं और उनका कलम नाम था गालिब। गालिब क्या था? उनके कलम का नाम था गालिब। लेकिन गालिब से पहले इन्होंने असद नाम से लिखा था, जिसका मतलब शेर होता है। असद का मतलब क्या होता है? शेर। और बहादुर शाह जफर द्वितीय द्वारा उन्हें दबीर उल मुल्क की उपाधि से सम्मानित किया गया। अब प्रश्न आता है कि मिर्जा असदुल्ला को दबीर उल मुल्क की उपाधि किसने की? तो बहादुर शाह जफर द्वितीय द्वारा दी गई थी। और बहादुर शाह जफर द्वितीय द्वारा कौन सी उपाधि दी गई थी? तो दबीर उल मुल्क की उपाधि दी गई थी। तो दोनों चीज़ें हैं, घुमा फिरा के पूछा जा सकता है। अगला है, उस्ताद ईसा मुगल काल में निम्नलिखित में से किस इमारत के डिजाइन और वास्तुकला से संबंधित है? ताजमहल, बुलंद दरवाजा, लाल किला या इतिमाद उद दौला का मकबरा। तो उस्ताद ईसा मुगल काल में निम्नलिखित में से किस इमारत के डिजाइन और वास्तुकला से संबंधित है? तो वह आपका है ताजमहल। जी हाँ दोस्तों, ताजमहल के मुख्य वास्तुकार कौन थे? उस्ताद ईसा थे।
अगला है, पवन खिंड की लड़ाई शिवाजी और किसके बीच लड़ी गई थी? अफजल खान, आदिल शाह, सिद्दी जौहर या रुस्त मजमन। तो दोस्तों पवन खिंड की लड़ाई जो है शिवाजी और सिद्दी जौहर के बीच लड़ी गई थी। पवन खिंड की लड़ाई किसके बीच? शिवाजी और सिद्दी जौहर के बीच जो है लड़ी गई थी। इस लड़ाई में शिवाजी ने राज्य की स्वतंत्रता को स्वीकार करने और औपचारिक रूप से पहचानने में मदद की थी। निम्नलिखित में से कौन जो है शाहजी भोसले के अधीन पेशवा थे? इनमें से कौन जो है आपके शाहजी भोसले के अधीन पेशवा था? वह था दोस्तों श्याम पंत कुलकर्णी रंजेकर था। जी हाँ, शाहजी भोसले के अधीन जो पेशवा था वह श्याम पंत कुलकर्णी रंजेकर। बी ऑप्शन को सही कर लीजिए। इसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे वेतन के एवज में दिया जाता था और वे हर तीन से चार साल में हस्तांतरित या हस्तांतरणीय होते थे? तो किसे वेतन के एवज में दिया जाता था? तनख्वाह जागीर, मसरूत जागीर, वतन जागीर या अल्तमघा जागीर। तो वेतन के एवरेज में दिया जाता था और हर तीन से चार साल में यह हस्तांतरणीय होता था और यह कहलाता था तनख्वाह जागीर। जी हाँ दोस्तों, जागीरदारी या दारी शातेम में विभिन्न प्रकार की जागीरें थी। तनख्वाह जागीर वे थे जो वेतन के बदले दिए जाते थे और वे हर तीन से चार साल में हस्तांतरित होते रहते थे, मतलब नाम चेंज होता रहता था। अगला, बाबरनामा किस भाषा में लिखा गया था? पैरा, मंगोलियाई, चगताई तुर्किक, हिजाजी अरबी, बहरानी अरबी। तो सबसे पहले ये इंपॉर्टेंट पॉइंट जान लीजिए कि बाबरनामा जो भाषा लिखा गया था वह तुर्की भाषा में। तो ऑप्शन में देखिए तुर्की किस शब्द में दिया, केवल एक ही दिया गया है, तो चगताई तुर्किक। क्या होगा? चगताई तुर्किक की बात करेंगे। देखिए बाबरनामा को तुज्क ए बाबरी के नाम से भी जाना जाता है। बाबर और जहांगीर मुगल साम्राज्य के केवल दो सम्राट हैं जिन्होंने अपनी आत्मकथाएं लिखी हैं। बाबरनामा को इस्लामी इतिहास से या बाबरनामा को इस्लामी इतिहास में पहली सच्ची आत्मकथा के रूप में भी जाना जाता है। तो इस्लामी इतिहास में पहली सच्ची आत्मकथा के रूप में किसे जाना जाता है? तो बाबरनामा को जाना जाता है। किसी प्रकार में भी पूछा जा सकता है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन जो है शाहजी भोसले के अधीन पेशवा था? मोरोपंत, त्र्यंबक पिंगले, श्यामपंत कुलकर्णी रंजेकर, बालाजी विश्वनाथ या सोनोपंत दबीर। तो इनमें से कौन जो है शाहजी भोसले के अधीन पेशवा था? तो वह है श्यामपंत कुलकर्णी रंजेकर। जी हाँ दोस्तों, श्यामपंत कुलकर्णी रंजेकर जो है शाहजी भोसले के अधीन पेशवा था। बी ऑप्शन को सही कर लीजिएगा। अगला, किस सुल्तान ने खुद को नायाब ए खुदाही कहा? इल्तुतमिश ने, बलबन ने, अलाउद्दीन खिलजी ने या गयासुद्दीन तुगलक ने? तो जिस सुल्तान ने खुद को नायाब ए खुदाही कहा था वह तो दोस्तों बलबन। कहीं कहीं आपको अलाउद्दीन खिलजी मिलेगा, लेकिन Balban is the right answer यहाँ पे माना गया है। बलबन के राजस्व सिद्धांत के दो मुख्य उद्देश्य थे। पहला, विस्तृत दरबारी अनुष्ठानों के माध्यम से ताज की प्रतिष्ठा को बढ़ाना। दूसरा, कानून व्यवस्था की बहाली और अपनी प्रशासनिक नीति के मार्गदर्शक सिद्धांत के रूप में समेकन और विस्तार के बीच चयन करना था। इन्होंने खुद को जो है नायाब खुदाही या ईश्वर का डिप्टी कहा और लोगों को प्रभावित किया कि राजस्व पृथ्वी पर ईश्वर का उपराज्य था। देखिए आप समझ सकते हैं, राजत्व जो है पृथ्वी पर ईश्वर का उपराज्य था। तो नायाब खुदाही जिसे ईश्वर का डिप्टी कहा जाता है, किसने कहा था खुद को? बलबन की बात करेंगे। अगला प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा कौन सी? फारसी थी, उर्दू थी, हिंदी थी या अरबी थी? तो दिल्ली सल्तनत की दरबारी भाषा कैसी थी? और वह थी दोस्तों फारसी। दिल्ली सल्तनत की जो दरबारी भाषा थी वह आपकी कौन सी थी? फारसी। पहला ऑप्शन सही कर लीजिए। दिल्ली सल्तनत का साहित्य फारसी भाषी लोगों के दिल्ली सल्तनत के सिंहासन पर चढ़ने के साथ शुरू हुआ और स्वाभाविक रूप से भारत में फारसी भाषा का प्रचार हुआ और ये यहाँ की आधिकारिक भाषा थी और जल्दी भाषा में साहित्यिक कृतियाँ भी दिखने लगी थी। अगला प्रश्न है कि किसके शासनकाल के दौरान अधिकतम मंगोल आक्रमण हुए? बलबन के, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज तुगलक। तो किसके शासनकाल के दौरान अधिकतम मंगोल जो है आक्रमण हुए? अलाउद्दीन खिलजी। बी ऑप्शन को सही कर लीजिए। मंगलो, मंगोल आक्रमणों की अधिकतम संख्या जो है अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल के दौरान हुई। मंगोलों ने कुछ अंतिम वर्षों को छोड़कर अलाउद्दीन खिलजी के पूरे शासनकाल के दौरान भारत की सुरक्षा की धमकी दी। गजनी और काबुल ने भारत पर हमला करने के लिए अपने शक्तिशाली ठिकानों का गठन किया। किसने किया? गजनी और काबुल।
और वे सिंध और पंजाब तक आगे बढ़ गए थे। अलाउद्दीन के शासनकाल के दौरान उनके हमले जो है पिछले वाले की तुलना में अधिक उग्र हो गए थे। जो पहले हमले हुआ करते थे, लेकिन अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में जो हमले हो, शुरू हो गए थे और भी उग्र और भयंकर हो गए थे। आमेर का किला किसने बनवाया था? अकबर, राजा मानसिंह, उदय सिंह द्वितीय, महाराणा प्रताप सिंह। तो आजमेर या आमेर का किला, सॉरी, आमेर का किला किसने बनवाया था? तो आमेर का किला राजा मानसिंह ने बनवाया था। जी हाँ दोस्तों, आमेर का किला किसने बनाया? राजा मानसिंह ने बनवाया था। और राजा मानसिंह के शासनकाल के दौरान इस पुरानी संरचना के अवशेषों पर बनाया गया था और संरचना का पूरी तरह से विस्तार उनके वंशज जय सिंह प्रथम ने किया था। तो प्रश्न आ गया कि आमेर का किला जो है किस वंशज ने जो है इसका विस्तार किया? तो जय सिंह प्रथम ने इसका विस्तार किया था। और अजमेर कहाँ, सॉरी, आमेर कहाँ पर है? तो राजस्थान राज्य में स्थित है, सभी लोग जानते हैं। बहमनियों से गोवा के महत्वपूर्ण किले को हथियाने वाला पहला विजयनगर शासक कौन था? बुक्काई, हरिहर प्रथम, हरिहर द्वितीय, रेवा राय सेकंड। तो बहमनियों से गोवा के महत्वपूर्ण किलों को हथियाने वाला पहला विजयनगर जो शासक था वह हरिहर द्वितीय था। जी हाँ दोस्तों, हरिहर द्वितीय बहमनी वारंगल गठबंधन को विफल करने में सफल रहा और 1380 में बहमनी साम्राज्य से पश्चिम में बेलगाम और गोवा को छीन लिया। चौल व्यापार के समृद्ध यह राजस्व का स्रोत था। इसके बाद अगला प्रश्न है कि अमीर खुसरो थे, एक कवि थे, नाटककार थे, चित्रकार थे या आर्किटेक्ट थे? तो अमीर खुसरो एक क्या थे दोस्तों? तो अमीर खुसरो जो थे वे एक कवि थे। कवि अमीर खुसरो, आपने नाम भी शायद सुना होगा, ठीक है। अमीर खुसरो एक सूफी संगीतकार, कवि और विद्वान थे। वह फारसी कविता के कई शैलियों के विशेषज्ञ विशेषज्ञ थे जो मध्ययुगीन फारस में विकसित हुए थे। इन्होंने गजल, मसनवी, कथा, रुबाई, दो बेटी और तकरीब बंद सहित कई कविताएं लिखी। अगला जो प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन विजयनगर कला का सबसे अच्छा उदाहरण है? सांची, अजंता, हम्पी या पुरी? तो विजयनगर कला का सबसे अच्छा उदाहरण है सांची, अजंता, हम्पी, पुरी। कौन है ये सभी लोगों को कमेंट करना है।
ये प्रश्न सभी के लिए आपको लिए दे रहे हैं, मॉक क्वेश्चन में दे रहे हैं। सभी को कमेंट करना, फीडबैक करना है, बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा। तो डेली आपकी इलेवन थर्टी में हमारी एम में क्लास होती है, इलेवन थर्टी एम में सुबह साढ़े ग्यारह बजे। कोई कभी कभी दिक्कत हुई तो दस पंद्रह मिनट हो जाता है टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से, साढ़े ग्यारह बजे आपकी वीडियो और क्लास मिल जाती है। तो चलिए मिलते हैं बाकी सेवन पी एम में हम प्रीवियस ईयर के जो पेडागॉजी है उनके जो पहला पार्ट आना है तो पेडागॉजी की शुरुआत करेंगे। जल्द मिलते हैं आपके अगली क्लास पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं आपके social science की क्लास रहेगी, सामाजिक विज्ञान की क्लास रहेगी, यहाँ पे एसएससी की क्लास होने वाली है और ये क्लास नंबर दोस्तों आपका फाइव रहने वाला है। आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग, एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग डेली क्लासेज चल रही हैं। इसके पहले फोर क्लासेज कंप्लीट हो चुका है, जिसका आई बटन पर लिंक भी दे दिया गया है, playlist बना दिया गया है और यह क्लास आपको डेली इलेवन थर्टी ए एम में आपको डेली अपलोड हो जाती है। इलेवन थर्टी में आप लोग ज्वाइन करके डेली क्लास आप लोग अटेंड कर सकते हैं। इसके साथ साथ सेवन पी एम में आपके बाल विकास पेडागॉजी की क्लास होती है, तो सेवन पी एम में क्लास अवश्य ज्वाइन कीजिएगा। तो चलिए क्लास को शुरुआत करते हैं और आज का जो चैप्टर रहेगा आधुनिक भारतीय इतिहास से संबंधित हम क्वेश्चंस करने जा रहे हैं। पच्चीस महत्वपूर्ण प्रश्न इस क्लास में होने वाले हैं, तो सभी लोग ध्यानपूर्वक समझिएगा और फीडबैक कीजिएगा। प्रश्न पूछा जा रहा है कि अनियंत्रित कलम से बर्बादी होती है, यह प्रसिद्ध कथन किस महापुरुष ने कहा था? जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, लियो टॉलस्टॉय, रविन्द्रनाथ टैगोर। अनियंत्रित कलम से बर्बादी होती, यह प्रसिद्ध कथन किस महापुरुष ने कहा था? तो हम बात करेंगे महात्मा गांधी। गांधी जी ने पत्रकारिता के संदर्भ में कहा था और गांधी जी का मत था कि पत्रकारिता का मुख्य उद्देश्य सेवा करना है। गांधी जी के अनुसार यदि कलम को नियंत्रित ना किया जाए तो इसके परिणाम नुकसानदेह होते हैं। इसके बाद दूसरा प्रश्न है, इनमें से बंगाल के किस शासक ने जरबे मुर्शिदाबाद नामक सिक्का जारी किया? मीर जाफर, मीर कासिम, मुर्शिद कुली खान या सुजाउद्दीन मोहम्मद खान। सभी कमेंट कीजिएगा मेरे प्यारे प्यारे भाइयों के प्यारी प्यारी बहनें गृहिणी जिनका सपना है mptet exam को फतेह करना। जायसवाल सर आप सभी का अभिनंदन स्वागत करते हैं।
इनमें से बंगाल के किस शासक ने जरबे मुर्शिदाबाद नामक जो है मुर्शिदाबाद नामक सिक्का जारी किया? तो मुर्शिद कुली खान। जी हाँ दोस्तों, मुर्शिद कुली खान बंगाल के पहले नवाब थे। उनका कार्यकाल 1770 से 1727 ईस्वी तक रहा। उसने मकसूदाबाद का नाम बदलकर मुर्शिदाबाद कर दिया। जैसे ही मुगल सम्राट फर्रुख सियार के नाम परिवर्तन तो मंजूरी दी, लेकिन मुर्शिद कुली खान ने नई टकसाल में जरबे मुर्शिदाबाद नामक सिक्के जारी किए थे। तो मुर्शिद कुली खान बंगाल के जो पहले नवाब थे, इन्होंने जो है आपके बंगाल में जो है जरबे मुर्शिदाबाद नामक सिक्का जारी किए थे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने जो है वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम को रद्द किया? Lord Lytton, Lord Ripon, Lord Dufferin, Lord Dalhousie. सभी कमेंट कीजिएगा। तो इनमें से जो है किसने वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम को रद्द किया है? तो हम बात करेंगे लॉर्ड रिपन। जी हाँ दोस्तों, लॉर्ड रिपन ने वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम को रद्द किया। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट 1878 को तत्कालीन वाइसराय लॉर्ड लिट्टन द्वारा यह पेश किया गया था। इस अधिनियम के द्वारा भारत के प्रेस की अभिव्यक्ति स्वतंत्रता को सीमित करने का प्रयास किया गया था। इस अधिनियम के तहत भारतीय प्रेस द्वारा ब्रिटिश सरकार की आलोचना को रोकने का प्रयास किया गया। यह अधिनियम 14 मार्च 1878 को पास किया गया। इस अधिनियम के तहत सरकार के पास सेंसरशिप के काफ़ी अधिकार आ गए थे और इस अधिनियम के परिणाम को देखते हुए लॉर्ड रिपन ने इस अधिनियम को रद्द कर दिया। तो रद्द किसने किया था? लॉर्ड रिपन ने किया था। अगला प्रश्न है, पुराने जकार्ता में स्थित जकार्ता हिस्ट्री म्यूजियम का उपयोग किसके द्वारा मुख्यालय के तौर पर किया गया था? British East Company, India Company, Dutch East India Company, पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी या डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी की बात करेंगे। तो पुराने जकार्ता में स्थित जकार्ता हिस्ट्री म्यूजियम का उपयोग किसके द्वारा मुख्यालय के तौर पर किया गया था? तो हम बात करेंगे Dutch East India Company. B option यहाँ पे ऑलरेडी सही हो जाएगा। जकार्ता इतिहास संग्रहालय की स्थापना 1710 में की गई थी। यह भवन डच ईस्ट इंडिया कंपनी का मुख्यालय था और बाद में यह डच उपनिवेशी सरकार का मुख्यालय बना।
इसके बाद अगला प्रश्न है, सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी? राजा राम मोहन राय, नारायण गुरु, ज्योतिबा फुले, लहुजी रघोजी साल्वे। सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की? तो ज्योतिबा फुले ने की थी। जी हाँ, सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की? ज्योतिबा फुले ने की थी। कब की थी? 24 सितंबर 1873 में। और इसका प्रमुख उद्देश्य क्या था? वंचित को भी मुख्य धारा से जोड़ना था। जो वंचित है उनको भी मुख्य धारा से जोड़ना इसका मुख्य उद्देश्य था। तिलक स्वराज फंड की स्थापना किस आंदोलन की वित्तीय आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए की गई थी? सबने अवज्ञा आंदोलन, असहयोग आंदोलन, चंपारण सत्याग्रह, रोलेट सत्याग्रह। तिलक स्वराज फंड की स्थापना किस आंदोलन की वित्तीय आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए की गई थी? तो ये दोस्तों आपका असहयोग आंदोलन। तिलक स्वराज फंड की स्थापना महात्मा गांधी ने की थी और इस फंड की स्थापना बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु के एक वर्ष बाद की गई थी। कश्मीर मुद्दे पर नई दिल्ली में पहला गोलमेज सम्मेलन कब आयोजित किया गया था? 2002, 4, 5, 2006 में। सभी कमेंट कीजिएगा। कश्मीर मुद्दे पर नई दिल्ली में पहला गोलमेज सम्मेलन जो है कब आयोजित किया गया था? तो पहला गोलमेज जो सम्मेलन है वह आपके 2006 में आयोजित किया गया था। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और 2006 के समय में डॉक्टर मनमोहन सिंह भारत के प्रधानमंत्री थे। अलीवाल की लड़ाई किनके बीच में लड़ी गई थी? अंग्रेजों और मराठाओं, अंग्रेजों और अवध के नवाब के बीच, अंग्रेजों और सिखों के बीच, अंग्रेजों और टीपू सुल्तान के बीच। तो अलीवाल की लड़ाई किनके बीच में लड़ी गई थी? तो अंग्रेजों और सिखों के बीच लड़ी गई थी। सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है कि श्री राजगोपालाचारी द्वारा प्रतिपादित किए गए सी आर फार्मूला के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं दिया गया है? इसमें जिन्ना और मुस्लिम लीग की वार्तालाप का समर्थन किया गया। इसमें मुस्लिमों को अलग राज्य दिए जाने के लिए जनमत संग्रह की सिफारिश की गई थी। तो 1944 के जिन्ना गांधी वार्तालाप का आधार बना। तो यहाँ पे उपरोक्त सभी ऑप्शन, ये तीनों जो कथन दिए गए हैं वह आपके सही दिए गए हैं। श्री राजगोपालाचारी द्वारा प्रतिपादित किए गए सी आर फार्मूला के संबंध में तो उपरोक्त सभी सही दिए गए हैं। तो डी ऑप्शन की हम बात करेंगे यहाँ पे।
इसके बाद जो अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर दिया गया है, सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी इनमें से किससे संबंधित है? तो गोपाल कृष्ण गोखले से संबंधित है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। 20 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश सरकार द्वारा की गई घोषणा में अंग्रेजों ने भारत छोड़ने के लिए कौन सी तारीख दी थी? उन्नीस सौ सैंतालीस, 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 अड़तालीस, अगस्त, दिसंबर, जून, जून। 20 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश सरकार द्वारा की गई घोषणा में अंग्रेजों ने भारत छोड़ने के लिए कौन सी तारीख दी थी? जून उन्नीस सौ अड़तालीस। 20 फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस की घोषणा में ब्रिटिश प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली ने जून 1948 तक शक्तियों का स्थानांतरण करके भारत छोड़ने की बात कही थी। इसके बाद अगला प्रश्न है, लिब्राहन आयोग का गठन निम्नलिखित में से किसकी जांच के लिए किया गया था? तो लिब्राहन आयोग का गठन जो है आपके बाबरी मस्जिद विध्वंस के जांच के लिए किया गया था। उन्नीस सौ बानवे में विवादित बाबरी मस्जिद के ढांचे गिराए जाने की जांच के लिए भारत सरकार द्वारा एम एस लिब्राहन की अध्यक्षता में लिब्राहन आयोग का गठन किया गया था। इस आयोग का गठन 16 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को किया गया था और इस आयोग ने 30 जून 2009 को अपनी रिपोर्ट सौंपी थी। अगला प्रश्न है, 1935 में इसका नाम संयुक्त प्रांत किए जाने से पहले आधुनिक उत्तर प्रदेश को किस नाम से जाना जाता था? <clears throat> तो आधुनिक उत्तर प्रदेश को दोस्तों आगरा व अवध का संयुक्त प्रांत के नाम से जाना जाता था। आगरा व अवध का संयुक्त प्रांत दो उन्नीस सौ दो से उन्नीस सौ सैंतालीस तक अस्तित्व में रहा। भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा इसका नाम संयुक्त प्रांत रखा गया। वर्तमान में यह क्षेत्र उत्तराखंड और उत्तर उत्तर प्रदेश पर स्थित है। अटल बिहारी वाजपेयी कितनी बार के प्रधानमंत्री बने? तो अटल बिहारी वाजपेयी जो है कितनी बार भारत के प्रधानमंत्री बने हैं? लगभग तीन बार भारत के प्रधानमंत्री रहे। क्या दोस्तों, अटल बिहारी वाजपेयी पहली बार 6 मई उन्नीस सौ छियानवे से 1 जून उन्नीस सौ छियानवे <coughs> के दौरान पहली बार देश के प्रधानमंत्री बने। इसके बाद 19 मार्च उन्नीस सौ अंठानवे से 13 अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे के बीच देश के प्रधानमंत्री रहे। इसके साथ 13 अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से 22 मई 2000 तक वे तीसरे भारत के प्रधानमंत्री बने।
अगला प्रश्न है, संघ लोक सेवा आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो संघ लोक सेवा के पहले अध्यक्ष सर रॉस बार्कर। जी हाँ दोस्तों, लोक सेवा आयोग की स्थापना पहली बार एक एक अक्टूबर 1926 को की गई थी। सर रॉस बार्कर इस आयोग के अध्यक्ष थे। संघ लोक सेवा आयोग द्वारा देश के आईईएस, आईपीएस और आईपीएस जैसी परीक्षाएँ आयोजित की जाती हैं। आईएफएस, आईपीएस, आईएएस इस आयोग की स्थापना संविधान के अनुच्छेद 315 के तहत की गई है। राजा राममोहन राय ने आत्मीय सभा की स्थापना बंगाल में किस वर्ष की थी? तो अठारह से पंद्रह में की थी। बी ऑप्शन सही कर लीजिएगा। आत्मीय सभा की शुरुआत राजा राममोहन राय 1815 में कलकत्ता में की। इस सभा द्वारा दर्शन व सामाजिक सुधारों पर चर्चा की जाती थी। 1823 तक यह सभा निष्क्रिय हो गई थी। साबरमती आश्रम की स्थापना कब की गई थी? तो साबरमती आश्रम की स्थापना 1915, जी हाँ 1915 में जो है साबरमती आश्रम की स्थापना की गई थी। इसके बाद अगला प्रश्न है, 1907 के सूरत अधिवेशन में कांग्रेस का अध्यक्ष किसे चुना गया था? डॉक्टर रास बिहारी घोष, लाला लाजपत राय, दादा भाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता। 1907 के सूरत अधिवेशन में कांग्रेस का अध्यक्ष जो है किसे चुना गया था? सभी लोग बताइए। तो डॉक्टर रास बिहारी घोष, जी हाँ 1907 के सूरत अधिवेशन में कांग्रेस का अध्यक्ष जो है डॉक्टर रास बिहारी घोष को चुना गया था। इसके बाद अगला प्रश्न है, दक्षिण अफ्रीका से लौटने के बाद गांधी जी का भारत में पहला सफल सत्याग्रह कौन सा था? चौरी चौरा, दांडी, चंपारण या बारदोली? सभी बताइएगा। जी हाँ दोस्तों, <clears throat> दक्षिण अफ्रीका से लौटने के बाद गांधी जी का भारत में पहला सफल सत्याग्रह था चंपारण। चंपारण सत्याग्रह उन्नीस सौ उन्नीस अप्रैल 1917 में शुरू किया गया। इस सत्याग्रह का उद्देश्य नील की खेती करने वाले किसानों को न्याय दिलाना था। किसकी खेती करने वाले? नील की जो खेती करते थे किसान, उनके लिए न्याय दिलाने की बात कर रहे थे। अमेरिका में थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने की थी?
<clears throat> तो मैडम ब्लॉटस्की और ओलकोट। जी हाँ, अमेरिका में थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो मैडम ब्लावटस्की और ओलकोट। डी ऑप्शन सही कर लीजिएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, सहायक गठबंधन स्वीकार करने वाले अंतिम मराठा प्रमुख कौन थे? तो सहायक गठबंधन स्वीकार करने वाले अंतिम मराठा गायकवाड़, सिंधिया, होलकर, भोसले। तो राइट ऑप्शन है आपका होलकर। जी हाँ, सहायक गठबंधन स्वीकार करने वाले अंतिम मराठा प्रमुख आपके होलकर थे। सहायक गठबंधन की शुरुआत लॉर्ड वेल्लेस्ले ने की थी। वे उन्नीस सौ अठहत्तर अंठानवे से 1805 तक ब्रिटिश गवर्नर जनरल थे। हैदराबाद सहायक गठबंधन में शामिल होने वाली पहली रियासत थी। पेशवा 1802 में, सिंधिया 1804 में, गायकवाड़ 1805 में, भोसले 1806 में और अंतिम है होलकर 1818 में गठबंधन में शामिल हुआ था। तो अंतिम आपका होलकर है, 1818 में यह सहायक गठबंधन में शामिल हुआ। द बंगाली अखबार की स्थापना अठारह सौ उन्यासी में किस क्रांतिकारी ने की थी? सुरे सुरेंद्र नाथ बनर्जी, आनंद मोहन बोस, नवगोपाल मित्रा, राजनारायण बासु। द बंगाली अखबार की स्थापना अठारह सौ उन्यासी में किस क्रांतिकारी ने की थी? सुरेंद्र नाथ बनर्जी। सुरेंद्र नाथ बनर्जी ब्रिटिश काल के शुरुआती नेताओं में से एक थे। इन्होंने अठारह सौ उन्यासी में ईस्वी में द बंगाली नामक समाचार पत्र की शुरुआत की। उन्होंने भारत के पहले राजनीतिक संगठन इंडियन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना आनंद मोहन बोस के साथ मिलकर की थी। प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस 16 अगस्त 1946 को किसके द्वारा मनाया गया? मुस्लिम लीग, क्रिश्चियन, सिख लीग या हिंदू लीग के द्वारा? तो प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस 16 अगस्त 1946 को किसके द्वारा जो है मनाया गया? तो मुस्लिम लीग के द्वारा जो है मनाया गया। मुस्लिम लीग ने 16 अगस्त 1946 को प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस के रूप में मनाया। इसका उद्देश्य हिंदू मुस्लिम दंगे उत्पन्न करके यह सिद्ध करना था कि हिंदू और मुस्लिम समुदाय एक साथ नहीं रह सकते। अगला 10 अप्रैल 1917 को चंपारण सत्याग्रह में गांधी जी के साथ कौन शामिल हुए? बाल गंगाधर तिलक, सुभाष चंद्र बोस, राजेंद्र प्रसाद या इनमें से कोई नहीं। तो 10 अप्रैल 1917 को चंपारण सत्याग्रह में गांधी के, गांधी जी के साथ कौन शामिल हुए थे? तो राजेंद्र प्रसाद जी शामिल हुए थे। महात्मा गांधी 10 अप्रैल 1917 को चंपारण पहुँचे। उनके साथ ब्रजकिशोर प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिन्हा और जे बी कृपलानी भी थे साथ में।
अगला, भारत के राष्ट्रगान का शीर्षक क्या था? जनगण मन, भारत भाग्य विधाता, भारत भारत भाग, भारत भाग्य विधाता या भारत विधाता। तो भारत के राष्ट्रगान का शीर्षक जो था आपका भारत भाग्य विधाता। भारत का राष्ट्रीय गान की रचना रविन्द्रनाथ टैगोर ने मूल रूप से बंगाली में की थी। 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा द्वारा इसके हिंदी रूप में राष्ट्रगान के रूप में स्वीकृति दी और इस राष्ट्रगान को 27 नवंबर 1911 को पहली बार कांग्रेस अधिवेशन में गाया गया था। तो भारत भाग्य विधाता संविधान में यह आपका शीर्षक जो है माना गया है, तो संविधान में भारत भाग्य विधाता माना गया है। तो I hope सभी प्यारे मित्र इस क्लास को अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। डेली आपकी क्लास चलती है इलेवन थर्टी एम में, सेवन पी एम में बाल विकास की क्लास होगी। सभी लोग ज्वाइन कीजिए, प्रिपरेशन को बेहतर कीजिए। मैं आपके साथ जायसवाल सर मिलता हूं आपके अगले क्लास पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।